Hello dear student, good morning सभी को, वेरी गुड मॉर्निंग। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो देखो आज जो है आपका synchronous machine है वो पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। और लास्ट क्लास में मैंने आपको synchronous machine के अंदर जो है लास्ट टॉपिक अपना चल रहा था पावर फ्लो इक्वेशन, जिसके अंदर मैंने आपको पावर फ्लो इक्वेशंस में over excited, under excited, normally excited, चाहे अल्टरनेटर हो चाहे मोटर हो, अगर कुछ भी पूछ लिया जाए तो आप वहां से जो है क्वेश्चन कर सकते हो। तो चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि अपन जो synchronous machine यूज करते हैं कहाँ यूज करते हैं, पावर प्लांट में अपन यूज करते हैं। और पावर प्लांट में जो है आप सभी को पता होगा, मैंने आपको ये भी लिखा दिया था कल कि अगर स्टीम पावर प्लांट है तो वहां पर सिलेंड्रिकल रोटर हम यूज करेंगे, चाहे आपका हाइड्रो पावर प्लांट है तो वहां पर जो है हम salient pole जो है वो हम यूज करेंगे ना। तो वो सब कुछ मैं आपको कल लिखा चुका था। एमसीक्यू बुक कौन सी ले बेटा, कहीं से पीवाईक्यू क्वेश्चन कर लो, कहीं से भी कर लो, अपने को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने हैं। चलो तो गुड मॉर्निंग सभी को। हाँ रितेश, अरुण, सभी को गुड मॉर्निंग। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखो यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक आपके पास में रहेगा, नेक्स्ट होगा आपके पास में testing of testing of synchronous machine, testing of synchronous machine, testing of synchronous machine, synchronous machine. अगर मैं synchronous machine की टेस्टिंग की अगर मैं बात करूं, टेस्टिंग या फिर यहाँ पर एक और वर्ड होता है characteristics, characteristics of synchronous machine. तो synchronous machine के अंदर अपन टेस्टिंग या कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर हम बात करें तो यहां पर जो हमारे पास में क्या होंगे, दो पार्ट होंगे। पहला हमारे पास में रहेगा टेस्टिंग के अंदर, वो रहेगा ओपन सर्किट टेस्ट और दूसरा होगा शॉर्ट सर्किट टेस्ट, या उसी को अपन बोलते हैं ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स। तो यहां पर भी दो मेथड रहेंगे आपके पास में, open circuit test and short circuit test. कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं सर स्लिप टेस्ट, ठीक है बेटा, स्लिप टेस्ट जो है वो यहां पर नहीं होता है। सिलेंड्रिकल रोटर हम पढ़ रहे हैं, सिलेंड्रिकल रोटर synchronous machine के अंदर जो टेस्टिंग होती है वो ओपन सर्किट टेस्ट या शॉर्ट सर्किट टेस्ट होती है। salient pole synchronous machine के अंदर हम बात करेंगे स्लिप टेस्ट की, है ना, salient pole के अंदर यहां पर नहीं होगा। तो यहां पर हमारे पास में दो टाइप के टेस्ट होंगे, कौन कौन से, एक होगा open circuit test, open circuit test, open circuit test, और ओपन सर्किट टेस्ट को ही अपन बोलते हैं ओसीसी भी बोल के चलते हैं। ओसीसी मतलब क्या होगा, ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स, है ना। ओसीसी का मतलब होगा ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स भी यहां पर वर्ड लिखा होगा बहुत बार अगर आप देखोगे बुक में, open circuit, open circuit characteristics, open circuit characteristics. अगर इसी ओपन सर्किट टेस्ट को अपन क्या बोलते हैं, खुला परिपथ परीक्षण। क्या बोलते हैं अपन इसी को, ओपन सर्किट टेस्ट को हिंदी में अपन बोल के चलेंगे खुला परिपथ परीक्षण। क्या होगा, खुला परिपथ परीक्षण जो है वो हम करेंगे यहां पर।
परीक्षण। नेक्स्ट समझना, अगर हम बात करें यहाँ पर तो ओपन सर्किट टेस्ट के अंदर जो है क्या करते हैं, नाम से ही पता लग रहा है कि ये मान लो अगर आपके पास में ये आपकी फील्ड वाइंडिंग है, ये आपकी फील्ड वाइंडिंग है जिसको आप यहाँ से डीसी सप्लाई दोगे, फील्ड करंट को आप यहाँ पर इंक्रीज करोगे, ये आपके पास में आर्मेचर वाइंडिंग होगी। तो आर्मेचर वाइंडिंग में ओपन सर्किट टेस्ट में हम क्या करेंगे, आर्मेचर वाइंडिंग पर यहाँ पर कोई भी हम लोड नहीं लगाएंगे। ध्यान रखना ओपन सर्किट टेस्ट में क्या होगा, तो यहाँ पर जो ये लोड वाला पार्ट है ये टर्मिनल यहाँ पर ओपन रहेंगे और यहाँ पर हम क्या कनेक्ट करेंगे, वोल्ट मीटर कनेक्ट करेंगे, वो वोल्ट मीटर यहाँ पर ओपन सर्किट वोल्टेज को रीड करेगा। क्या बोला मैंने, यहाँ पर ध्यान रखना ओपन सर्किट टेस्ट में क्वेश्चन क्या क्या पूछेगा अभी मैं आपको बताता हूं, पहले उससे पहले थोड़ा सा समझ लो। ओपन सर्किट टेस्ट में क्या होता है, तो फील्ड वाइंडिंग को हम क्या करते हैं, डीसी सप्लाई देते हैं और यहाँ पर आर्मेचर के टर्मिनल ओपन रखते हैं और यहाँ पर जो है हम यहाँ पर कोई भी मतलब यहाँ पर क्या होगा, वोल्ट मीटर लगाएंगे। अब जल्दी से बताओ ओपन सर्किट टेस्ट में आर्मेचर करंट कितना फ्लो होगा, अगर आपको पूछ लिया जाए। हाँ संगम क्या बोल रहे हो, बहुत दिन से सर्च कर रहे थे, चलिए कोई दिक्कत नहीं, मेरा मिल गए अपन। अब आराम से पढ़ाई वढ़ाई करते हैं, यहाँ पर धमाकेदार पढ़ाई और सिलेक्शन लेना है इस बार। तो देखो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जीरो पावर फैक्टर कैरेक्टरिस्टिक की बात करेंगे ना, उसकी भी हम बात करेंगे, उसको हम वोल्टेज रेगुलेशन के अंदर हम पढ़ेंगे। तो देखो समझना, यहाँ पर मैंने क्या बोला, ओपन सर्किट टेस्ट और short circuit test. Open circuit test में यहाँ पर कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा ना, क्योंकि यहाँ पर जो है ओपन है। अगर ओपन है इसका मतलब मैं क्या बोल सकता हूं, यहाँ पर जो है कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा। अगर कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, और यहां ध्यान रखना ओपन सर्किट टेस्ट हम करते हैं ना, तो हम मशीन को एज ए जनरेटर या अल्टरनेटर हम एज्यूम करते हैं कि ये हमारे पास में सिंक्रोनस जनरेटर या अल्टरनेटर है। सबसे पहले ये जो हमारा रोटर है जिस पर हमारी फील्ड वाइंडिंग होगी, हम रोटर को with the help of prime mover, यानी कि प्राइम मूवर यानी प्रथम चालक है ना, तो प्राइम मूवर की मदद से अपन क्या करेंगे, इसको सिंक्रोनस स्पीड पर हम रोटेट करवाएंगे और सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट करवाने के बाद में हम यहां पर इस फील्ड करंट को फिर धीरे धीरे बढ़ाएंगे। क्या बोला मैंने, समझना। इसमें सबसे पहला काम क्या होगा, हम हमारे प्राइम मूवर की हेल्प से रोटर को सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट करवाएंगे और देन उसमें से फील्ड करंट को हम धीरे धीरे बढ़ाएंगे। अगर फील्ड करंट को बढ़ाएंगे और यहां पर जो हमें ओपन सर्किट टेस्ट में यहां पर जो ईएमएफ मिलेगा, पर फेज में जो ईएमएफ मिलेगा, इसके लिए हम एक कैरेक्टरिस्टिक्स प्लॉट करेंगे। पहला क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स किस किस में प्लॉट की जाती है। जल्दी से एक बार कमेंट करके बताएंगे, ओपन सर्किट जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो कैरेक्टरिस्टिक्स अपन किस किस में प्लॉट करते हैं, तो क्या आंसर होगा? तो आंसर ये रहेगा, मैंने आपको दो चीज बताई, मैंने आपको क्या बोला है कि ओपन सर्किट टेस्ट में हम यहां पर फील्ड करंट को धीरे धीरे बढ़ाएंगे और यहां पर जो ईएमएफ होगा उसको हम नोट डाउन करेंगे। तो ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स प्लॉट की जाती है ईएफ वर्सेस फील्ड करंट में। किसमें बताओ, ईएफ वर्सेस फील्ड करंट में। ये पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट पूछा जाएगा आपको एग्जाम में, तो चलिए नोट डाउन करेंगे। यहां पर सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होगा, it is plotted between, it is plotted between, यहां पर क्या होगा लिखना, it is plotted between, It is plotted between field current and EF, यानी कि IF and EF में हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्लॉट करेंगे। और अगर मैं इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को अगर मैं प्लॉट करूँ तो होगा क्या समझना, यहाँ पर अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स को प्लॉट करें तो कुछ इस तरह से आएगी EF, और यहाँ पर फील्ड करंट में अगर मैं प्लॉट करता हूँ तो यहाँ पर होगा फील्ड करंट और यहाँ पर होगा EF। जब आप क्या करोगे यहाँ पर समझना, आप लोगों ने पढ़ा होगा इंड्यूस्ड ईएमएफ जो होता है उसकी इक्वेशन आपने पढ़ी होगी root two pi F phi M into N phase into, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर एक और आता है KD into KP, KD into KP जिसको अपन बोलते हैं pitch factor into distribution factor, इसी को अपन बोलते हैं केडब्ल्यू, है ना। तो यहाँ पर केपी इंटू केडी का कॉन्सेप्ट भी आता है हमारे पास में। तो ये इंड्यूस्ड ईएमएफ है। अगर आप देखोगे इंड्यूस्ड ईएमएफ फ्लक्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। फ्लक्स किसमें प्रोड्यूस होगा, करंट। तो एक्चुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ, इंड्यूस्ड ईएमएफ और फ्लक्स मतलब आप करंट भी बोल सकते हो, क्योंकि फ्लक्स जो होता है वो करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर ईएमएफ और फ्लक्स दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का क्या होगा, लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स बनेगी। लेकिन ध्यान रखना जब आप ओसीसी बनाओगे तो ओसीसी क्या होगा, इनिशियली आपके पास में लीनियर होगी, लेकिन कुछ वैल्यू के बाद में फील्ड करंट के बाद में ये आगे जाकर बेंड हो जाएगी। और बेंड अगर हो गई तो ये क्यों होगी, रीजन समझना। आप मुझे बताओ क्या यहाँ पर इस केस में कोई भी आर्मेचर रिएक्शन होगी? पहले जल्दी से बताओ, क्या ओपन सर्किट टेस्ट में कोई भी आर्मेचर रिएक्शन यहाँ पर होगी क्या, यस और नो? हाँ, ड्यू टू सेचुरेशन, एकदम करेक्ट आंसर है पिंटू, गिरीश, रोहित, सोनिया, एकदम सही आंसर है कि सर ड्यू टू सेचुरेशन यहां पर क्या होगा कि कोई आर्मेचर रिएक्शन होगी नहीं। क्यों? क्योंकि देखो आर्मेचर करंट ही जीरो है। अगर आर्मेचर करंट जीरो है तो आर्मेचर फ्लक्स जीरो होगा। आर्मेचर फ्लक्स जीरो होगा तो मैंने क्या बोला, जब हम फील्ड करंट बढ़ाएंगे, फील्ड करंट बढ़ाएंगे तो फील्ड का जो फ्लक्स होगा वो directly proportional to field current होगा, यानी करंट बढ़ेगा तो फ्लक्स बढ़ेगा। और आप सभी लोगों ने बीएच कर्व के अकॉर्डिंग देखा होगा कि जब फ्लक्स बढ़ता है बढ़ता है तो क्या होता है, एक कंडीशन ऐसी आती है जहां पर सेचुरेशन की प्रॉब्लम आ जाती है, और बिकॉज ऑफ सेचुरेशन की वजह से जब मटेरियल सेचुरेट होगा तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स बेंड हो जाएगी। इसका मतलब क्या समझ में आया, आपको एग्जामिनर पूछेगा OCC is a linear characteristics या नॉन लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स, तो आपका आंसर होगा ओसीसी जो होता है ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स एक नॉन लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। कभी अगर आपको पूछ ले एग्जामिनर तो आपका आंसर होगा नॉन लीनियर। तो यहां पर एक पॉइंट और लिखोगे आप, ओसीसी जो होगा यहां पर लिख देना OCC is a non linear characteristics. यहां पर लिखना OCC is a non linear characteristics, non linear characteristics और नॉन लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स किसकी वजह से, due to, due to saturation. क्या होगा, सेचुरेशन की वजह से जो है वो हमारे पास में नॉन लीनियर हो जाएगी। नेक्स्ट अगला पॉइंट अगर हम बात करें तो यहां पर अगर आप कभी बुक पढ़ोगे तो बुक में यहाँ पर एक कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसे बना रखी होगी और इसका नाम लिखा होगा एयर गैप लाइन। इसका नाम लिखा होगा air gap line. Air gap line जो है वो ध्यान रखना वो होती है लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स। कभी भी अगर आपको एयर गैप लाइन के बारे में पूछे तो एयर गैप लाइन जो है वो क्या होती है, वो एक लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। क्लियर? तो ये ध्यान रखना एयर गैप लाइन जो है वो क्या होगी, लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स होगी। तो यहाँ पर पॉइंट लिख देना, air gap line, air gap line is a linear characteristics. क्या होगा, इज ए लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स। तो एयर गैप लाइन जो है वो लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स होगी। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आपको पूछता है ना। क्या बोल रहे हो सर, ओवरव्यू। बेटा अभी जस्ट स्टार्ट किया है, ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स में बात कर रहे हैं। Open circuit characteristics non linear होती हैं, एयर गैप लाइन लीनियर होती है। ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स अपन आईएफ और ईएफ में हम क्या करते हैं, यहाँ पर प्लॉट करते हैं। बस ये पॉइंट मैंने आपको बताया। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगले टेस्ट पर, तो दूसरा टेस्ट होगा हमारे पास में शॉर्ट सर्किट टेस्ट। दूसरा टेस्ट अगर मैं बात करूं तो वो होगा short circuit test, short circuit test या फिर हमारे पास में क्या होगा, शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स, उसको हम बोलते हैं एससीसी। एससीसी क्या होगा, शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स। अगर मैं शॉर्ट सर्किट टेस्ट की बात करूं तो देखो यहां पर हम क्या करेंगे, शॉर्ट सर्किट टेस्ट में जैसे मान लो ये हमारी ये हमारे पास में फील्ड वाइंडिंग है जिसको हम डीसी सप्लाई देंगे और यहां पर फील्ड करंट जो है वो हम इसको सप्लाई देंगे ना, फील्ड करंट सप्लाई देंगे। तो यहां पर क्या होगा, ये आर्मेचर का फर्स्ट फेज होगा, ये आर्मेचर का सेकंड फेज होगा और ये आर्मेचर का जो है वो थर्ड फेज होगा। और यहां पर हम क्या करेंगे, इस आर्मेचर के जो टर्मिनल हैं इनको हम शॉर्ट कर देंगे और यहां पर हम क्या कनेक्ट करेंगे, इनके बीच में अमीटर, इनके बीच में हम कनेक्ट करेंगे अमीटर A1, ये होगा अमीटर A2 और ये होगा अमीटर A3। तो इस टेस्ट में क्या होगा, आर्मेचर टर्मिनल शॉर्ट सर्किट रहेगा। अगर शॉर्ट सर्किट रहेगा तो यहां पर आर्मेचर करंट फ्लो होगा। और देखो सेम कंडीशन, यहां पर भी सेम कंडीशन में टेस्टिंग करते हैं। सबसे पहले इस synchronous machine को सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट करवाते हैं with the help of prime mover. Prime mover की हेल्प से इसको सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट करवाएंगे और फिर फील्ड करंट को बढ़ाएंगे। फील्ड करंट बढ़ने के साथ साथ में हमें यहां पर आर्मेचर करंट मिलेगा। तो बताओ शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स किस किस के बीच में प्लॉट की जाएगी? तो शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो फील्ड करंट और आर्मेचर करंट के रेस्पेक्ट में जो है वो प्लॉट की जाएगी। तो कभी अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले कि किस किस के बीच में प्लॉट करते हैं तो आपका आंसर होगा आईए एंड आईएफ के रेस्पेक्ट में। क्लियर समझ में आ गया? तो यहां पर आईए और आईएफ के रेस्पेक्ट में प्लॉट की जाएगी। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर होगा, it is plotted between, it is plotted between, plotted between क्या होगा हमारे पास में, armature current and field current. तो ध्यान रखना आईए एंड आईएफ में आप प्लॉट करोगे। नेक्स्ट, इसके बाद में अगला पॉइंट यहां पर यह होगा कि यहां पर आर्मेचर रिएक्शन होगी कि नहीं होगी। जल्दी से बताओ, आर्मेचर रिएक्शन होगी कि नहीं होगी। इसी का मैं इक्विवेलेंट सर्किट भी यहां पर बना लेता हूं अल्टरनेटर का। ये अल्टरनेटर का इक्विवेलेंट सर्किट है और यहां पर ये रेजिस्टेंस आर ए है और रिएक्टेंस क्या है, जे एक्सेस है।
और यहां पर होगा क्या, तो यहां पर जो है हमारे पास में यहां पर ये शॉर्ट सर्किट रहेगा। ये आर ए है, ये क्या है हमारे पास में जे एक्सेस है, और यहां पर ई एफ एंगल कितना है, डेल्टा है, या फिर ई एफ आप लिख दो, ई एफ है ना वेक्टर फेजर। तो यहां पर डेफिनेटली यहां पर आर्मेचर रिएक्शन होगी। क्यों होगी? क्योंकि यहां पर आर्मेचर करंट फ्लो होगा, वही हमारा शॉर्ट सर्किट करंट होगा। अगर यहां पर आर्मेचर रिएक्शन होगी तो आर्मेचर रिएक्शन कौन सी होगी? अगर मैं वैसे भी आरए को अगर मान लो मैं नेग्लेक्ट कर दूं, क्योंकि आर्मेचर का रेजिस्टेंस हम यहां पर नेग्लेक्ट करते हैं, और नेग्लेक्ट अगर हम कर दें तो यहां पर जो आईए करंट या शॉर्ट सर्किट करंट जो होगा वो ओनली यहां पर इंडक्टर रहा है ना। अगर ओनली इंडक्टर है, प्योर इंडक्टर है, तो मैंने आपको क्या बोला था, आर्मेचर रिएक्शन कौन सी होती है जल्दी से बताओ। कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि अल्टरनेटर है, प्योर इंडक्टर है, आर्मेचर रिएक्शन कौन सी होती है? Alternator, pure inductor, armature reaction कौन सी होती है? हाँ संगम, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी होगा बेटा, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी होगा, सब होगा। तो यहां पर आपके पास में आर्मेचर रिएक्शन कौन सी होगी? डीमैग्नेटाइजिंग। और डीमैग्नेटाइजेशन का मतलब मैंने बोला था फ्लक्स में रिडक्शन, है ना। तो यहां पर फ्लक्स में रिडक्शन होगा किसकी वजह से? यहां का जो आर्मेचर फ्लक्स होगा यहां के मेन फ्लक्स में कुछ रिडक्शन करेगा, और अगर आपके पास में रिडक्शन करेगा तो इसका मतलब क्या होगा कि ये मेन फ्लक्स यहां पर बढ़ना चाहेगा लेकिन ये कुछ कमी कर देगा उसमें। अगर वो फ्लक्स को कम कर देगा तो यहां पर सेचुरेशन नहीं आएगा, और सेचुरेशन नहीं आएगा इसकी वजह से यहां की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यहां पर जो शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो क्या होती है, वो ध्यान रखना, वो लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। तो ये जो मैं कैरेक्टरिस्टिक्स बना रहा हूं, ये कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन सी है? ये है शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स है, लेकिन ध्यान रखना शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स होती है हमेशा, है ना। क्यों? क्योंकि यहां पर सेचुरेशन की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहां पर आप नोट डाउन करोगे, नोट डाउन करोगे यहां पर कि short circuit characteristics, short circuit characteristics, short circuit को अपन क्या बोलते हैं? लघु परिपथ, है ना। लघु परिपथ जो आपके पास में अभिलक्षण है वो क्या होंगे हमारे पास में? Is a linear characteristics, linear characteristics. और क्यों होगी बताओ? Due to, due to demagnetization effect of armature reaction, demagnetization effect of armature reaction, यानी कि आर्मेचर रिएक्शन का जो यहां पर डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट होगा उसकी वजह से यहां पर ध्यान रखना नॉन लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स होगी। नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें किसमें प्लॉट करते हैं वो हमने लिख दिया है, यहां पर आर्मेचर रिएक्शन होगी उसकी वजह से यहां पर क्या होगी? नॉन लीनियर होगी। अब देखो समझना, शॉर्ट सर्किट टेस्ट में अगर आप देखोगे तो जैसे मान लो ये हमारे पास में क्या है, ये हमारा इक्विवेलेंट सर्किट है। मैंने यहां पर इस तरह का इक्विवेलेंट सर्किट मैंने आपको ड्रॉ करवाया था ओपन सर्किट टेस्ट में।
मतलब कल मैंने आपको ड्रॉ करवाया था, ये इक्विवेलेंट सर्किट है। अगर ओपन सर्किट टेस्ट की बात करोगे, मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूं open circuit test. Open circuit test की अगर हम बात करें तो ये हमारा इंपिडेंस क्या है, जेड एस है, ये क्या है, आर ए जे एक्सिस है, और यहाँ पर ओपन सर्किट टेस्ट में कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, मतलब यहाँ का जो ई एफ वोल्टेज होगा और यहाँ का जो टर्मिनल वोल्टेज होगा वीटी दोनों बराबर होंगे। तो यहाँ पर आप लिख दो ई एफ और वीटी दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, किसमें, ओपन सर्किट टेस्ट में। क्यों, रीजन समझना, ओपन सर्किट टेस्ट में ये आर्मेचर करंट है वो जीरो होता है। अगर आर्मेचर करंट जीरो है तो ईएफ और वीटी दोनों क्या होंगे हमारे पास में, बराबर होंगे। लेकिन यही बात अगर हम शॉर्ट सर्किट टेस्ट में करें, यही बात अगर हम शॉर्ट सर्किट टेस्ट में अगर हम करेंगे तो देखो शॉर्ट सर्किट टेस्ट में क्या होगा, तो शॉर्ट सर्किट टेस्ट में जो ये हमारे पास में आ रहे हैं, ये जे एक्सिस है, यहां पर ये शॉर्ट सर्किट रहेगा। जल्दी से बताओ शॉर्ट सर्किट टेस्ट में वीटी की वैल्यू कितनी होगी, एक बार जल्दी से रिप्लाई करेंगे सभी। शॉर्ट सर्किट टेस्ट में वीटी की वैल्यू जो है वो कितनी होगी, वीटी की वैल्यू कितनी होगी, जल्दी से रिप्लाई करो। शॉर्ट सर्किट टेस्ट में वीटी की वैल्यू कितनी होगी, वीटी की वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी। मतलब बहुत बेहतरीन तरीके से आप रिवीजन करके आए हो, मतलब इट्स यही जो है, यही डेडिकेशन चाहिए आपका कि सर जीरो होगी। क्यों होगी, क्योंकि सर ये शॉर्ट सर्किट है, अगर शॉर्ट सर्किट है इसका मतलब क्या होगा, जीरो रहेगा, है ना। अगर ये वाला पार्ट जीरो हो गया तो बताओ यहां से अगर आप बात करोगे तो आपको सभी को पता इक्वेशन होती है E F is equal to V T plus I A into Z S, यहां का सिंक्रोनस इंपेडेंस, क्योंकि यहां पर करंट फ्लो हो रहा है, इसका मतलब मैं बात करूं तो ये वाला पार्ट अगर जीरो हो गया तो सिंक्रोनस इंपेडेंस कितना होगा, आई ए का आप डिवाइड कर लो तो ये जेड एस की वैल्यू आ जाएगी आपके पास में, जेड एस की वैल्यू आएगी E F divide by I A, armature current ही हमारा शॉर्ट सर्किट करंट है। तो ये आपका सिंक्रोनस इंपेडेंस निकालने का फॉर्मूला होगा और आपके JE एग्जाम्स में यहां से ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है। आपको क्या करता है, आपको ये बोल देता है कि ओपन सर्किट वोल्टेज इतना है, क्या होगा आपके पास में, हाँ सभी बच्चों का सिलेक्शन होगा, डेफिनेटली सभी बच्चों का सिलेक्शन जो है वो श्योर शॉर्ट होगा। लेकिन अब थोड़ा सा यहां पर एक कंफ्यूजन होता है ना, यहां पर कंफ्यूजन क्या होता है, देखो E F divide by I S C होगा, ये ध्यान रखना, ये ई एफ जो है वही ओपन सर्किट वोल्टेज है। अगर आप ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स में आओगे तो ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स में यहां का जो वोल्टेज मिलेगा ना वीओसी, तो देखो यहां पर एक चीज है, अगर थ्री फेज आप मानोगे तो अलग फॉर्मूला होगा, सिंगल फेज आप मानोगे तो अलग फॉर्मूला होगा। अगर आप थ्री फेज एज्यूम करते हो तो देखो थ्री फेज में क्या होगा, ये जो वोल्टेज मिलेगा वो हमें लाइन वोल्टेज मिलेगा। क्यों बताऊं, क्योंकि ये हमारे पास में फेज ए है और ये हमारे पास में फेज बी है। तो मैं बोल रहा हूं कि अगर हमारे पास में दो लाइन के बीच का वोल्टेज मिलेगा, अगर थ्री फेज होगा तो यहां पर जो वोल्टेज मुझे मिलेगा वीओसी, वो मिले, मिलेगा मुझे root three times of पर फेज वोल्टेज है ना। तो क्योंकि स्टार कनेक्टेड में लाइन वोल्टेज होता है वो root three times of phase voltage होता है, तो ये हमारे पास में थ्री फेज में है। लेकिन अगर मैं सिंगल फेज अल्टरनेटर की बात करूं या सिंगल फेज जनरेटर की बात करूं तो फिर ये वीओसी और ईएफ दोनों बराबर होगा। तो मैं आपको यही बोल रहा हूं कि यहां पर सिंगल फेज सिस्टम में, सिंगल फेज सिस्टम में ये वीओसी जो ईएफ है वही आपका वीओसी होगा। तो वीओसी डिवाइड बाय आईएससी जो है ये फॉर्मूला होगा किसके लिए, ध्यान रखना सिंगल फेज सिस्टम के केस में रहेगा। लेकिन अगर थ्री फेज सिस्टम होगा तो यहां पर आपको वीओसी में डिवाइड बाय रूट थ्री करना होगा, divide by ISC formula use करना होगा। तो एग्जाम में ध्यान रखना कि वो थ्री फेज की बात कर रहा है या सिंगल फेज सिस्टम की बात कर रहा है। और ऐसे न्यूमेरिकल बहुत आए हुए हैं आपके एग्जाम्स के अंदर। अगर वो थ्री फेज बोलेगा तो यहां पर डिवाइड बाय रूट थ्री और करना है, अगर वो सिंगल फेज बोलेगा तो वीओसी डिवाइड बाय आईएससी करना है। तो आपको एग्जामिनर क्या करेगा, तो यहां पर अगर हम बात करें तो आपको जो है एग्जामिनर क्या बोलेगा, वो आपको वीओसी ओपन सर्किट वोल्टेज और आईएससी आपको देगा और आपसे पूछेगा कि बताओ जेडएस कितना होगा, आप यहां से बता सकते हो ना, जेडएस कितना होगा वो आप यहां से जो है वो बता सकते हैं। क्लियर समझ में आ गया। चलिए इसके बाद में अगर हम बात करें तो ये ओपन सर्किट और शॉर्ट सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब यहां पर जल्दी से बताओ एससीआर क्या होता है, शॉर्ट सर्किट रेशियो क्या होता है। अगर आपको पूछ ले एग्जामिनर शॉर्ट सर्किट रेशियो जो है वो क्या होता है, अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले तो क्या आंसर रहेगा, जल्दी से एक बार रिप्लाई करेंगे। शॉर्ट सर्किट रेशियो क्या होता है, शॉर्ट सर्किट रेशियो क्या होता है। आज खत्म हो जाएगी मशीन बेटा, कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे कि शॉर्ट आज जो मशीन है आपकी कंप्लीट हो जाए। अगर मान लो स्पेशल मोटर बच भी जाएगा तो देखो स्पेशल मोटर के लिए एक स्पेशल क्लास अपन रख लेंगे, लेकिन हाँ कल से आप सभी लोगों का यूटिलाइजेशन है वो स्टार्ट होगा, सेम टाइमिंग पर स्टार्ट होगा, तो कल से यूटिलाइजेशन होगा। कोशिश करेंगे कि अपन जो है आज कंप्लीट हो जाए, नहीं तो कुछ बचेगा तो स्पेशल मोटर के लिए एक स्पेशल क्लास जो है वो अपन रख लेंगे, क्योंकि अभी हम प्रैक्टिस सेशन भी करवाने वाले हैं, या तो वहां पर मैं आपको करा दूंगा स्पेशल मोटर को अलग से, देखते हैं अपन, है ना। पहले एक बार अपन कंप्लीट तो करते हैं, बढ़ते हैं आगे। कल से ध्यान रखना सभी को यूटिलाइजेशन है वो स्टार्ट होगा। नेक्स्ट समझना, यहां पर अगर हम बात करें शॉर्ट सर्किट रेशियो जो है वो क्या होता है, तो शॉर्ट सर्किट रेशियो होता है हमारे पास में, तो यहां पर ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स है इसमें समझना, ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स है इसमें समझना, अगर मान लो आप यहां पर फील्ड करंट बढ़ा रहे हो ना, समझना, आप यहां पर जो फील्ड करंट बढ़ा रहे हो, मान लो इतने फील्ड करंट की वैल्यू पर, कितने फील्ड करंट पर, अगर आपसे पूछ ले एग्जामिनर कि यहां पर ये जो पॉइंट है, यहां पर ये ओ एफ पॉइंट है, तो यहां पर अगर आपको जो वोल्टेज मिल रहा है वो रेटेड वोल्टेज मिल रहा है। क्या बोला मैंने, इतने फील्ड करंट पर, इतने फील्ड करंट पर अगर रेटेड वोल्टेज मिल रहा है, और अगर मैं बात करूं यहां पर इतने फील्ड करंट पर ओ एफ डैश कर दो आप, इतने फील्ड करंट पर अगर आपको ये जो करंट है यहां पर मिल रहा होगा, यहां पर जो करंट मिल रहा होगा वो रेटेड करंट मिल रहा है। यहां पर ध्यान रखना ये जो करंट मिलेगा वो क्या होगा, आई रेटेड करंट मिल रहा होगा।
तो उन दोनों फील्ड करंट का रेशियो ध्यान रखना, शॉर्ट सर्किट रेशियो क्या होता है, field current required to produce the rated voltage, field current required to produce the rated voltage in open circuit test to the field current required to produce rated current in short circuit test. यानी कि ओपन सर्किट टेस्ट और शॉर्ट सर्किट टेस्ट में जो फील्ड करंट जो रिक्वायर्ड होते हैं उनका जो रेशियो होता है उसी को हम बोलते हैं short circuit ratio. Clear? Utilization जो है बेटा, यूटिलाइजेशन जो है मयंक सर पढ़ाएँगे आपको और बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको जो है वो पढ़ाएँगे, ठीक है, मयंक सर पढ़ाएँगे। तो कल से आपकी जो क्लासेस है टेन थर्टी पर वो मयंक सर लेंगे। तो आप सभी लोग को यूटिलाइजेशन देखो सभी को पता है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसका रिवीजन भी बहुत जरूरी है। तो आप जो है क्लासेस अटेंड कर सकते हैं कल से, है ना, टेन थर्टी पर। स्पेशल मशीन से बेटा, स्पेशल मशीन स्पेशल है, बहुत स्पेशल है, दो से तीन क्वेश्चन आपको मिलता है लगभग हर बार। पिछली बार भी अगर देखेंगे हर सेट में दो से तीन क्वेश्चन आपके स्पेशल मशीन में से थे। स्पेशल मशीन पढ़ेंगे क्योंकि मैंने आपको बोला है ना कि प्रॉमिस किया है तो आपको पढ़ाएँगे ना। तो स्पेशल मशीन का एक स्पेशल सेशन आपका आएगा जरूर, मैं आपको अनाउंस कर दूँगा किस दिन मैं ले रहा हूँ, ठीक है, बता दूँगा मैं आपको, है ना। चलो समझना, यहाँ से अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो हमारे पास में मैंने बनाया है कैरेक्टर से ध्यान रखना, ये जो फील्ड करंट है और ये जो फील्ड करंट है, अगर मान लो इस फील्ड करंट को अगर आप I F dash मान के चल रहे हो और यहाँ पर अगर आप इसको मान के चल रहे हो I F double dash मान के चल रहे हो, तो इस फील्ड करंट और इस फील्ड करंट का जो रेशियो होगा वही होगा हमारा शॉर्ट सर्किट रेशियो, है ना, ठीक है, वही हमारे पास में क्या होगा, शॉर्ट सर्किट रेशियो होगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप लिखोगे डेफिनेशन, याद रखना आपको एग्जाम में इसकी डेफिनेशन पूछी जाती है, तो वही डेफिनेशन आप यहाँ पर जो है लिखिए, यहाँ पर लिखना the field current required to produce, क्या होगा, the field current required to produce, field current required to produce, required to produce rated voltage, field current required to produce rated voltage, rated voltage, rated voltage in open circuit test, open circuit test to the field current, to the field current required to produce, to the field current required to produce, field current required to produce rated current, rated current in short circuit test. क्या होगा, rated current in short circuit test, definition लिख देना, rated current in short circuit test, short circuit test. तो यहाँ पर आप लिखोगे एससीआर जो होगा, एससीआर होगा वो I F dash divide by I F double dash होगा, I F double dash होगा, ये रहेगा हमारे पास में शॉर्ट सर्किट टेस्ट, ठीक है।
पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का एससीआर वाला पार्ट है, एससीआर मैं आपको पढ़ा दूंगा, है ना। एससीआर सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर वाला पार्ट है, वो भी हम एक क्लास रख लेंगे, एक क्लास में आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा उसका भी, है ना, वो भी हो जाएगा आगे। हाँ समझना, हिंदी में इसको लिखोगे आप क्या करोगे, ओपन सर्किट टेस्ट का मतलब क्या होता है, लघु परिपथ परीक्षण, है ना, लघु परिपथ परीक्षण, सॉरी ओपन सर्किट खुला परिपथ है ना, शॉर्ट सर्किट होता है लघु परिपथ, है ना। तो खुला परिपथ परीक्षण में जो फील्ड करंट रिक्वायर्ड होता है रेटेड वोल्टेज लाने के लिए, और जो हमारे पास में लघु परिपथ परीक्षण में जो फील्ड करंट रिक्वायर्ड होता है रेटेड करंट लाने के लिए, उन दोनों करंट का जो अनुपात होता है उससे हम बोलते हैं short circuit ratio. Short circuit ratio को हिंदी में क्या बोलोगे, लघु परिपथ अनुपात। क्या बोलोगे इसी को हिंदी में आप बोलोगे यहां पर लघु परिपथ अनुपात जो है, लघु परिपथ अनुपात क्या होता है। अब देखो यार, अगर मान लो आप खुद हिंदी मीडियम के हो, मान लो अगर आपने डिप्लोमा भी हिंदी मीडियम में किया हुआ है, मैं आपसे पूछूं बताओ कि लघु परिपथ अनुपात क्या होता है, आप खुद नहीं समझ पाओगे वहां पर एग्जाम्स के अंदर कि अच्छा लघु परिपथ अनुपात का मतलब क्या है, क्या पूछना चाह रहा है। तो ध्यान रखना लघु परिपथ अनुपात मतलब वही होता है शॉर्ट सर्किट रेशियो, है ना। तो इससे बेटर यही कि यही वर्ड याद रख लो, है ना, यही वर्ड याद रख लो, सबसे बेस्ट रहेगा, नहीं तो आप खुद नहीं समझ पाओगे वहां पर क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या होती है। चलिए, तो ये चीज आपको समझ में आ गया है ना। Thank you so much Akash. चलो यहां पर एक फॉर्मूला और होता है यार, हमें एग्जाम में पूछता है कि एससीआर जो है वो क्या होता है, one upon XS per unit. ध्यान रखना यहां पर one upon XS per unit ये एडजस्टेड होता है या अनसेचुरेटेड होता है, ये एग्जाम में ऑप्शन में दिया होता है। आपसे पूछता है कि बताओ शॉर्ट सर्किट रेशियो किसके इक्वल होगा, तो क्या आंसर होता है यहां पर, एडजस्टेड या फिर अनसेचुरेटेड, क्या आता है जल्दी से बताएंगे। यहां पर जो है, यहां पर एडजस्टेड होगा या फिर अनसेचुरेटेड होगा, तो आंसर आएगा एक्सेस एडजस्टेड। क्या होगा, एक्सेस एडजस्टेड जो है वो हमारे पास में रहेगा। तो कभी अगर आपको ये पूछ ले कि एससीआर जो है शॉर्ट सर्किट रेशियो है वो किसके इक्वल होता है, बहुत बार एग्जामिनर ने आपको ऐसा भी क्वेश्चन दिया हुआ है जेएन में, वो बोलता है कि एक्सेस एडजस्टेड की पर यूनिट वैल्यू इतनी है, पर यूनिट वैल्यू इतनी है, बताओ शॉर्ट सर्किट रेशियो कितना होगा। जैसे मैं मान लो आपको बोल दूं कि एक्सेस एडजस्टेड जो है पॉइंट फाइव है, बताओ शॉर्ट सर्किट रेशियो कितना होगा, बस कुछ नहीं करना है, वन अपॉइंट पॉइंट फाइव कर देना है, मतलब टू आपका आंसर आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चन भी एग्जामिनर ने बनाए हैं। अब कोई बोलेगा सर एक्सेस एडजस्टेड क्यों आया, बेटा अभी हमें एग्जाम देना है ना, अभी एग्जाम देना है और इसका डेरिवेशन होता है, बट वो डेरिवेशन कभी आपको एग्जाम में पूछेगा नहीं, कन्वेंशनल पेपर अब आपका रहा नहीं है तो उसको ज्यादा माइंड नहीं करना है। हमें जो है स्मार्ट स्टडी करनी है, हमें पीएचडी नहीं करनी, क्योंकि पीएचडी करने के लिए बहुत सारे कोर्सेज है, हम गेट करके एमटेक करके फिर पीएचडी हम कर सकते हैं, बट हमें अभी फिलहाल के लिए हमारी रिक्वायरमेंट ये कि हमें सर जॉब निकालनी है, तो वो ज्यादा जरूरी है ना। चलिए, तो यहां पर अगर हम बात करें तो ये हमारे पास में फॉर्मूला आपको याद रखना है ना। चलिए नेक्स्ट, अब इसके बाद में, इसके बाद में अगर हम बात करें अगले पॉइंट पर, अच्छा ये तो बताओ यार, आप लोग बोल रहे थे सर synchronous machine टफ होता है, synchronous machine टफ होता है, क्या टफ लग रहा है क्या?
जल्दी से बताएंगे क्या टफ लग रहा है क्या? वोल्टेज रेगुलेशन आपको एग्जामिनर पूछेगा, बताओ वोल्टेज रेगुलेशन क्या होता है, मतलब वोल्टता नियमन जो है वो कितना होता है, वोल्टता नियमन जो है वो क्या होता है, क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। अगर आपको वोल्टेज रेगुलेशन या वोल्टता नियमन की बात करें क्या होता है बताओ। वोल्टेज रेगुलेशन इजी है ना? अच्छा, खुद पढ़े तब लग रहा था, हाँ खुद जब पढ़ते हैं डेफिनेटली यार, पहली बार जब पढ़ते हैं तो लगता है कि टफ है, लेकिन सब वो भी ट्रांसफार्मर या डीसी की तरह ही है ना। मुझे तो और लगता है कि डीसी और ज्यादा, डीसी और इंडक्शन में और ज्यादा कॉन्सेप्ट है इनसे, इससे ज्यादा है ना। क्लियर? चलिए तो हम बात करते हैं, आते हैं वोल्टेज रेगुलेशन पर। और वोल्टेज रेगुलेशन की पहली बार तो आपको एग्जाम में डेफिनेशन ही पूछ लेता है। अब देखो वोल्टेज रेगुलेशन की बात कर रहे हैं तो हम अल्टरनेटर में बात करेंगे ना, मोटर में वोल्टेज रेगुलेशन नहीं होता है, मोटर में स्पीड रेगुलेशन होता है, क्योंकि मोटर में हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हैं। तो ये वोल्टेज रेगुलेशन मैं अल्टरनेटर के केस में निकालूंगा। और वोल्टेज रेगुलेशन कभी अगर आपको निकालना है, जैसे मान लो ये आपका इक्विवेलेंट सर्किट है, ये आपका इक्विवेलेंट सर्किट है, और वोल्टेज रेगुलेशन वाला पार्ट इंपॉर्टेंट भी है, ध्यान रखना, काफी अच्छे न्यूमेरिकल भी बनते हैं यहाँ पर। वोल्टेज रेगुलेशन में अगर हम बात करें, टर्मिनल वोल्टेज एंगल जीरो है, यहां पर आर्मेचर करंट आईए है, आर्मेचर रेजिस्टेंस आरए है और सिंक्रोनस रिएक्टेंस जे एक्सेस है। यहां का वोल्टेज है ईएफ और लोड एंगल कितना है आपके पास में डेल्टा है। तो ये हमारे पास में क्या है, वोल्टेज रेगुलेशन अगर निकालना है तो मुझे क्या बोला मैंने, अल्टरनेटर के लिए निकालेंगे हम, मोटर के लिए नहीं निकालेंगे। यहां पर किसके लिए निकालेंगे हम, अल्टरनेटर के लिए निकालेंगे। तो समझना, अगर मैं अल्टरनेटर के केस की बात करूं तो यहां पर वोल्टेज रेगुलेशन कभी भी अगर आपको निकालना है तो वोल्टेज रेगुलेशन होता है no load voltage, no load voltage minus क्या होगा आपके पास में, full load voltage, no load minus full load divide by क्या होगा, फुल लोड वोल्टेज का रेशियो जो रहेगा वही हमारे पास में क्या होगा, वोल्टेज रेगुलेशन। मतलब यहां पर हम लोड लगाएंगे, यहां पर हम क्या लगाएंगे, लोड लगाएंगे। तो यहां पर देखो लोड के टाइम पर वोल्टेज कितना है, जब लोड लगाया तब वोल्टेज कितना है, वीटी है। लेकिन जब नो लोड होगा तो नो लोड कंडीशन में ये आर्मेचर करंट फ्लो नहीं होगा, तो ये सप्लाई का सारा का सारा वोल्टेज कहां पर आएगा, लोड पर आएगा। और एक और चीज ध्यान रखना, यहां पर एक और इंपॉर्टेंट ये है कि सिर्फ इनका मैग्नीट्यूड लिया जाता है, यहां पर हम एंगल नहीं बात करते हैं ना, एंगल की बात हम नहीं करेंगे। तो समझना यहां पर, हाँ आर्यन कोशिश करेंगे बेटा आज मशीन हो जाए पूरी, है ना, कोशिश करेंगे, नहीं तो स्पेशल मोटर में अगर कुछ बच जाता है तो वो हम पढ़ लेंगे, है ना, स्पेशल मोटर वाला पार्ट जो है वो हम पढ़ लेंगे आगे एक स्पेशल क्लास में, लेकिन हाँ पढ़ेंगे जरूर, ये फिक्स है। अब देखो समझना, नो लोड वोल्टेज की मैं बात करूं तो यहां पर जब लोड हटाएंगे तब नो लोड का वोल्टेज कितना होगा, ईएफ होगा। जब मैंने लोड लगाया हुआ है तब वोल्टेज कितना है, वीटी है। तो यहां पर आप फॉर्मूला बना दोगे EF minus VT divide by VT into hundred. आपके जेईएन में बहुत बार क्वेश्चन तो बस यही बोला गया है, कि आपको बोलता है कि synchronous machine के अंदर जो है नो लोड का वोल्टेज इतना है, फुल लोड का वोल्टेज इतना है, बताओ वोल्टेज रेगुलेशन कितना होगा। ये दोनों डेटा आपको देता है एग्जाम में और वोल्टेज रेगुलेशन आपसे पूछा जाता है, तो आप यहां से आंसर जो है वो आप एक्सप्लेन कर सकते हो। क्लियर समझ में आ गया? हाँ, यूपीएससी ईएससी की क्लासेस है क्या बेटा? यूपीएससी ईएससी की क्लासेस जो है वो आप गेट वाला या गेट वाला चैनल पर आप जाइए, वहां पर हैं। बाकी आप यूपीएससी, अगर आप ईएससी के प्री की बात कर रहे हो तो प्री में आप इन सभी चीजों को फॉलो कर सकते हो, यही आपको एग्जाम्स के अंदर पूछी जाती है ना। चलो तो यहां पर अपन आते हैं, यहां पर हम आते हैं और आगे स्टार्ट करते हैं। देखो समझना, हिस्टेरिसिस मोटर के क्वेश्चन। चलिए हिस्टेरिसिस मोटर अच्छे से पढ़ेंगे अभी अपन। आज सबसे पहले मैं हिस्टेरिसिस आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन उसके लिए अपन जल्दी पहुंचेंगे और बातें नहीं करेंगे। जब जल्दी पहुंचेंगे तभी हिस्टेरिसिस पढ़ पाएंगे ना। तो चलिए फिर से यहाँ पर आ जाओ, कॉन्सेंट्रेट करते हैं। वोल्टेज रेगुलेशन को कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पर आपके पास में मेथड कौन कौन से होते हैं, जल्दी से एक बार आप नाम बताएंगे कि कौन कौन से यहाँ पर वोल्टेज रेगुलेशन के लिए मेथड्स होते हैं। जल्दी से कमेंट करो, methods for methods for voltage regulation calculation के लिए मेथड्स कौन कौन से होंगे। पहला मेथड होगा हमारे पास में ईएमएफ मेथड। पहला क्या होगा? ईएमएफ मेथड होगा। ईएमएफ मेथड इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है ना। ईएमएफ मतलब क्या होगा? विद्युत वाहक बल विधि। और इसी को अपन क्या बोलते हैं? Synchronous impedance method. Synchronous impedance method यानी इसको अपन बोलते हैं तुल्यकालिक प्रतिबाधा विधि। हिंदी वर्ड में बोल रहा हूं है ना, साथ में आपको लिखना है तो आप लिख देना। नेक्स्ट होगा हमारे पास में एमएमएफ मेथड। एमएमएफ मेथड तो वो क्या होगा? चुंबकीय वाहक बल विधि। और यहां पर थर्ड होगा हमारे पास में जेडपीएफ मेथड। जेडपीएफ होगा जीरो पावर फैक्टर है ना, शून्य शक्ति गुणांक विधि, जीरो पावर फैक्टर मेथड। इसी को अपन बोलते हैं पोटियर ट्रायंगल मेथड। इसी को अपन क्या बोलते हैं? Potier triangle method, Potier triangle method, Potier triangle method. Next इसके बाद में क्या होगा हमारे पास में? EMF, MMF, ZPF and fourth होगा हमारे पास में ए एस ए मेथड। आपके एग्जाम्स में बहुत बार तो एएसए की फुल फॉर्म पूछी गई है। चलिए जल्दी से बताएंगे एएसए की फुल फॉर्म क्या होती है। एएसए की फुल फॉर्म क्या होती है? एएसए की फुल फॉर्म क्या होती है? जल्दी से एक बार बताओ। ये भी आपको एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन पूछा गया कि एएसए मेथड में एएसए की फुल फॉर्म क्या होती है, तो आंसर होगा आपका अमेरिकन स्टैंडर्ड एसोसिएशन मेथड। हाँ करेक्ट आंसर है ना। एएसए की फुल फॉर्म होगी हमारे पास में American American standard American standard association method.
एसोसिएशन मेथड। चलिए सबसे पहला, जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं वो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं किसके बताओ? ईएमएफ मेथड के क्वेश्चन आपको ज्यादा पूछे जाते हैं। ईएमएफ मेथड में होगा क्या, आपको क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि EMF method is a optimistic method या पेसिमिस्टिक मेथड, है ना। अगर पेसिमिस्टिक और ऑप्टिमिस्टिक का मतलब क्या है, पेसिमिस्टिक हम नेगेटिव सेंस में यूज करते हैं। अगर हमारे लिए कोई खराब चीज है तो हम बोलेंगे वो पेसिमिस्टिक है, अगर हमारे लिए अच्छी बात है तो हम बोलेंगे ऑप्टिमिस्टिक है। और यहां पर ईएमएफ मेथड में जो वोल्टेज रेगुलेशन आपको मिलता है वो एक्चुअल रिजल्ट से ज्यादा मिलता है। क्या बोला मैंने? ईएमएफ मेथड में जो आपको वोल्टेज रेगुलेशन मिलेगा वो एक्चुअल रिजल्ट से आपको ज्यादा मिलेगा, यानी कि जो वैल्यू आपको आनी चाहिए उससे ज्यादा वोल्टेज रेगुलेशन आ रहा है। आप जल्दी से बताओ, अगर वोल्टेज रेगुलेशन आपको ज्यादा मिलता है तो आपके लिए अच्छी बात है या खराब बात है? जल्दी से बताओ, आपके लिए अच्छा है या बुरा है? तो डेफिनेटली वोल्टेज रेगुलेशन हम क्या बोलते हैं, तो वोल्टेज रेगुलेशन हम बोलते हैं कि हमारे पास में जो वोल्टेज रेगुलेशन जितना कम हो उतना हमारे लिए बेटर रहता है ना, जितना कम हो उतना हमारे लिए बेटर रहता है। यहां पर वोल्टेज रेगुलेशन ज्यादा मिलेगा, अगर ज्यादा मिलेगा तो हमारे पास में बेड हमारे लिए चीजें या बुरी बातें, तो बुरी बातें तो हम क्या बोलेंगे, पेसिमिस्टिक मेथड है। तो यहां पर ध्यान रखना, ये मेथड जो होता है ईएमएफ मेथड, ये एक पेसिमिस्टिक मेथड होता है, क्योंकि यहाँ का जो रिजल्ट मिलता है वो एक्चुअल रिजल्ट से हायर मिलता है। तो चलिए वन बाय वन बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर ईएमएफ मेथड, मैंने मतलब क्या होगा बताओ, विद्युत वाहक बल विधि। चलिए विद्युत वाहक बल विधि या ईएमएफ मेथड में क्या होगा, तो ईएमएफ मेथड में यहां पर जो result obtain by this method, short में लिख दो, result obtain, result obtain from this method, from this method, result obtain from this method क्या होगा हमारे पास में, is less than, is less, sorry, more than, is more than, is more than actual result, more than actual result, more than actual result, more than actual result, so it is called, so it is called pessimistic method, so it is called pessimistic method. तो यहां पर एक वर्ड तो ये याद रखना, पेसिमिस्टिक मेथड, पेसिमिस्टिक मेथड। तो हिंदी में वो पेसिमिस्टिक को है ना एज इट इज पेसिमिस्टिक ही लिख के दे देगा, है ना, हिंदी मीडियम में। चलिए, तो ये हमारे पास में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको पूछ सकता है। अब देखो ईएमएफ मेथड में यहां पर जैसे मान लो यहां पर ये हमारा इक्विवेलेंट सर्किट है और इस पर हम यहां पर लगाएंगे लोड, और यहां पर क्या होगा, ये होगा ईएफ, और यहां से इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ ईएफ है, लोड एंगल कितना है, डेल्टा है, यहां का टर्मिनल वोल्टेज वीटी है, यहां पर रेजिस्टेंस आर ए है और ये जे एक्सेस है। मैं आपको हल्का सा यहां पर कुछ चीज बता रहा हूं क्योंकि यहां से न्यूमेरिकल पूछता है, तो थोड़ा सा हल्का सा दो पांच मिनट लगेंगे फॉर्मूले तक जाने में, तो पांच मिनट में फॉर्मूला हम डेराइव कर लेते हैं क्योंकि एग्जाम में आपको वहां पर न्यूमेरिकल करना पड़ेगा, इसके ऊपर न्यूमेरिकल पूछ सकता है। तो देखो यहां पर ध्यान रखना, यहां पर हमने जो लोड लगाया है वो लोड कौन सा है, तो ध्यान रखना यहां पर लोड अब हो सकता है कि लेगिंग लोड हो, ध्यान रखना यहाँ जो लोड है, अगर हम जो लोड कनेक्ट कर रहे हैं वो लोड हो सकता है कि वो लेगिंग लोड हो, या हो सकता है कि वो लोड आपके पास में यूपीएफ लोड हो, या फिर हो सकता है कि वो लोड आपके पास में लीडिंग लोड हो, है ना। कैसा भी एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है, lagging load, leading load, UPF load, कैसा भी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। आपसे पूछेगा बताओ लेगिंग लोड है तो वोल्टेज रेगुलेशन क्या होगा, पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, जीरो होगा, ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में यहां से पूछे जाते हैं। तो अगर आपको यहां पर कैसा भी अगर न्यूमेरिकल वो आपसे पूछ ले एग्जामिनर कि यहां पर जो है वोल्टेज रेगुलेशन पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, या फिर कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए एक छोटा सा एक फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूं कि जब आप क्या करोगे इसका फेजर बना लो, है ना। अगर आपको फॉर्मूले पर जाना है तो एक मिनट में आप वहां पर फेजर बना सकते हो रफली। क्या करोगे, सबसे पहले ध्यान रखना ये जो आर्मेचर करंट आ रहा है, यहां पर जो सबसे पहले आर्मेचर करंट है देखो उसको रेफरेंस ले लो, ये आर्मेचर करंट बना लो। फिर आप बोलोगे अच्छा ये लेगिंग लोड की मैं बात करूं, है ना, ध्यान रखना आपको फॉर्मूला लेगिंग का निकालना है, लीडिंग का भी पूछे तो मैं आपको बताऊंगा चेंज कैसे करोगे। जब आप लेगिंग लोगे तो आप बोलोगे अच्छा ठीक है आर्मेचर करंट में करंट लेग करेगा तो वोल्टेज लीड करेगा, वोल्टेज लीड करेगा, वीटी को लीड करवा दो। उसके बाद में आप IA into R A drop को आप यहां पर बना लो और आईए इंटू एक्सेस को इससे 90 डिग्री पर ये हो जाएगा आईए इंटू जेड एस और ये हमारे पास में आएगा ईएफ। ये हमारे पास में क्या होगा ध्यान रखना, ये होगा आर्मेचर करंट, ये होगा वीटी, यहां पर लोड का पावर फैक्टर एंगल होगा फाई, और इसी को जो है आप यहां पर आगे एक्सटेंड कर लो इस वाले पार्ट को। तो यहां पर मैंने क्या बोला, ये वाला जो ड्रॉप है ये होगा हमारे पास में आईए इंटू आर ए और ये होगा आईए इंटू एक्सेस और ये होगा हमारे पास में ईएफ। ये सेम फेजर आप ट्रांसफार्मर के वोल्टेज रेगुलेशन में भी बनाते हो, ये सेम फेजर वहां पर आप ट्रांसफार्मर के वोल्टेज रेगुलेशन में भी बनाओगे। और यहां पर अगर आप देखोगे तो ये पॉइंट ए बी सी है और ये पूरा जो एंगल होता है, मैंने आपको बोला था ईएफ और ईएफ और वीटी के बीच का एंगल कितना होगा, वो होगा डेल्टा, और ईएफ और आईए के बीच का एंगल यहां पर एक नोटेशन होता है साई। ध्यान रखना यहां पर मैं एक नोटेशन लिखा रहा हूं साई, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है इसके बारे में। ये साई जो होता है क्या होता है, डेल्टा क्या होता है और यहां पर फाई क्या होता है। ध्यान रखना ये फाई जो है, ये जो लोड है उसका लोड का पावर फैक्टर एंगल जो होगा, लोड का पावर फैक्टर एंगल होगा वो फाई होगा, डेल्टा जो होगा वो लोड एंगल होगा, और साई का नाम क्या होगा आप ही बताओगे, जल्दी से बताओ। साई जो है उसका नाम क्या होता है। यहां पर मैं सभी के नेम लिख देता हूं क्योंकि ये सारे टर्म्स इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम में। जब तक आप साई का जल्दी से कमेंट करोगे, फाई जो है वो हमारे पास में क्या है, लोड पावर फैक्टर एंगल, ये होगा लोड पावर फैक्टर एंगल होगा। नेक्स्ट डेल्टा जो होगा वो हमारे पास में रहेगा लोड एंगल, वो हमारे पास में रहेगा लोड एंगल, और साई जो होगा वो होगा generator internal power factor angle. क्या होगा, इंटरनल पावर फैक्टर एंगल। एकदम सही आंसर है ना।
Internal power factor angle जो है वो करेक्ट आंसर है। तो ये हमारे पास में क्या होगा, जनरेटर, यहां पर लिख देना generator internal power factor angle, क्या होगा, इंटरनल पावर फैक्टर एंगल हमारे पास में रहेगा। आपको एग्जामिनर पूछेगा कि बताओ इन तीनों में क्या रिलेशन है, राइट, ये पूछेगा एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में कि बताओ साई, डेल्टा और फाई में क्या रिलेशन है। जल्दी से बताओ लेगिंग लोड के केस में साई, डेल्टा और फाई में क्या रिलेशन है, वो आप यहां पर आपको दिख रहा होगा ना, यहां पर आपको दिख रहा होगा कि डेल्टा ये हमारे पास में फाई है और दोनों का समेशन देख सकते हो साई है, तो साई क्या होगा, डेल्टा और फाई दोनों का समेशन होगा। तो आप यहां पर लिख सकते हो साई जो होगा वो डेल्टा प्लस फाई होगा। लेकिन बात ये आती कि किस लोड में है, तो ध्यान रखना लेगिंग लोड में ये रिलेशन है ना, delta plus phi, correct answer, हाँ करेक्ट आंसर एकदम सही है। तो आंसर हमारे पास में क्या होगा, यहां पर ये जो होगा ध्यान रखना ये आंसर रहेगा लेगिंग लोड में। लेकिन अगर आपको लीडिंग लोड कभी भी दे दे एग्जामिनर, तो लीडिंग लोड में क्या होगा, यहां पर बीच में माइनस कर देना, मतलब फाइव की जगह माइनस फाइव कर दो, तो यहां बीच में माइनस कर दोगे तो वो किसके लिए आएगा, वो लीडिंग लोड में आएगा। तो आप psi is equal to delta minus phi आप कर दो, तो यहां पर ये आंसर हो जाएगा लीडिंग लोड के लिए होगा, लीडिंग लोड के लिए होगा। एंड अगर हम बात करें यूपीएफ लोड के लिए तो साई और डेल्टा दोनों बराबर होगा, क्यों, क्योंकि यूपीएफ लोड में पावर फैक्टर वन होगा तो एंगल जीरो होगा, तो ये वैल्यू जीरो कर दो, तो ये किसके लिए होगा, ये होगा यूपीएफ लोड। क्लियर समझ में आ गया? अरे ये सब याद रहेगा, एक बार जल्दी से कमेंट करो, याद रख लोगे इस तरीके से, क्योंकि देखो एग्जाम हम वो देने वाले हैं जहां पर हमें 40 सेकंड में काम करना है, तो हमें हमारी प्रिपरेशन भी उसी तरीके से करनी पड़ेगी कि हम आंसर 40 सेकंड में वहां पर दे पाए, है ना, 40 सेकंड में दे पाए। और 40 सेकंड में कभी दो तो ये लाइन बनाना, ये फेजर बना लो, कहीं गलत नहीं होगा, है ना। आप बस करंट बनाओ, वोल्टेज बनाओ, फिर आई आ रहे और ये तो याद होगा यार, बहुत बार बनाया हुआ है आपने। ये आप पावर सिस्टम में भी बनाते हो शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में, यही फेजर आप ट्रा, ट्रांसफार्मर में भी बनाते हो, यही फेजर डायग्राम आप synchronous machine में भी बनाते हो। अगर तीन बार बनाने के बाद में तो आपको याद भी हो गया होगा। तो चलिए यहां तक हम बढ़ते हैं, ये तीन क्वेश्चन आपको यहां से पूछ सकता है एग्जामिनर, ठीक है, ये तीन क्वेश्चन एग्जामिनर यहां से आपको पूछ सकते हैं। नेक्स्ट, अब एक काम करो, आपको सभी को दिख रहा होगा ये एबीसी जो है वो क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल, मतलब एक समकोण त्रिभुज है। तो देखो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है और राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है, एसी का स्क्वायर जो होगा मतलब हाइपोटेनियस यानी कर्ण का स्क्वायर जो होगा, बेस यानी आधार का स्क्वायर प्लस हाइट यानी लंब का स्क्वायर, है ना। तो यहां पर एबी का स्क्वायर प्लस बीसी का स्क्वायर इक्वल टू एसी का स्क्वायर। क्या बोला मैंने, ये एबी, तो एबी क्या करोगे, इस वीटी का ध्यान रखना, इस वीटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ले लो, इसको हम बोलते हैं वीटी कोस फाई।
VT cos phi, और ये बिट जो आई ए आर ए है वही यहाँ पर आएगा, I A into R A. इस वीटी का ये वर्टिकल कंपोनेंट होगा, इसको हम बोलते हैं VT sine phi, VT sine phi, और ये आई ए इंटू एक्सिस है। तो बताओ बेस कितना हो गया, VT cos phi plus I A R A, VT sine phi plus I A axis. तो इनका आप स्क्वायर कर दो तो यहां से आपको एक फॉर्मूला मिल जाएगा, वो होगा ई एफ जो होगा वो रूट ऑफ, रूट ऑफ क्या होगा हमारे पास में VT cos phi, VT cos phi plus I A into R A square, और प्लस क्या होगा हमारे पास में VT sine phi, VT sine phi plus I A into axis का क्या होगा हमारे पास में स्क्वायर होगा। तो यहां से आप ई एफ निकाल सकते हो। समझ में आ गया? अरे समझ में आ गया? बताओ बेटा यार, इधर ध्यान रखो, इधर ध्यान रखो, निंजा बेटा, निंजा टेक्निक यहाँ पर लगाओ पूरी अपनी, है ना, बाकी किसी बातों पर निंजा टेक्निक नहीं लगानी, यहाँ पर आ जाओ, है ना, पढ़ाई पर ध्यान दो, है ना। अच्छा गजब गति है, अच्छा स्पीड ज्यादा लग रही है क्या, जल्दी से बताओ। अरे स्पीड ज्यादा लग रही है क्या? तो अब लग रहा हो तो बता देना, स्लो कर देंगे। चलो यहाँ पर आओ, तो देखो यहाँ पर ये ईएफ हो जाएगा ना, ये ईएफ आपके पास में फॉर्मूला होगा। इतनी स्पीड से आपको बनाना पड़ेगा वहां एग्जाम में, 40 सेकंड में क्वेश्चन करना है हमें, है ना। अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए, अगर फॉर्मूला पूछ ले तो आप यहां से बता सकते हो। लेकिन अगर हम बात करें जितने भी न्यूमेरिकल आपको मिलेंगे एग्जाम में, वहां पर आर्मेचर रेजिस्टेंस को नेग्लेक्ट कर देता है ना। जितने भी न्यूमेरिकल आपको मिलेंगे वो आरए को नेग्लेक्ट करेगा, तो इसको आप जीरो कर देना, तो वहां से आपका क्वेश्चन है और जल्दी बन जाएगा। नेक्स्ट, इसके बाद में ये ध्यान रखना, ये फॉर्मूला होता है किसके लिए, लेगिंग लोड के लिए। ये ध्यान रख लेना, ये फॉर्मूला मैं लिखा रहा हूं। सीबीटी वन में क्वेश्चन आए या नहीं आए वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन हाँ सीबीटी टू में यहां से क्वेश्चन जरूर आएगा इन फॉर्मूलों से, तो ये याद जरूर कर लेना सीबीटी टू के लिए भी। अगर हम बात करें यहीं पर लीडिंग लोड होगा, तो देखो लीडिंग लोड में मैंने क्या बोला, आप फाइव की जगह माइनस फाइव कर देना। यहां पर cos minus theta cos theta ही होता है, तो यहां लीडिंग लोड में वीटी कोस फाइव प्लस यहां पर क्या होगा IA into R A square, और यहां पर क्या होगा इसकी जगह माइनस करोगे तो sine minus theta minus sine theta होता है, तो ये फॉर्मूला हो जाएगा minus VT sine phi plus IA into XS square. ये होगा हमारे पास में लीडिंग लोड के अंदर, ये होगा लीडिंग लोड के अंदर। और लास्ट बात करें unity power factor load, unity power factor load में क्या होगा, तो यूपीएफ लोड में अगर हम बात करें इसी को, यूपीएफ लोड में अगर मैं बात करूं तो कोस फाई की वैल्यू वन होगी, यूनिटी मतलब कोस फाई वन, ये वन हो जाएगा plus IA into R A, IA into R A square. और साइन फाई कितना होता है तो आपको सभी को पता है कि कोस वन होगा तो साइन जीरो होगा, तो ये वाला पार्ट बचेगा ओनली आईए इंटू एक्सिस का क्या होगा स्क्वायर, तो ये होगा यूनिटी पावर फैक्टर लोड में। और जितने न्यूमेरिकल आपके अभी तक आए हैं वो यूनिटी के आए हुए हैं, ध्यान रखना जितने न्यूमेरिकल आए हैं वो यूनिटी के आए हुए हैं। अगर यूनिटी का अगर क्वेश्चन पूछेगा और वो क्या करेगा, आरए को आपको नेग्लेक्ट करके देगा। क्वेश्चन की लैंग्वेज अब समझना जो मैं बोल रहा हूं, ऐसा क्वेश्चन आपको मिलेगा एग्जाम में कि वो आरए आपको यहां पर नेग्लेक्ट करके देगा, क्लियर समझ में आ गया? आर ए यहाँ पर वो नेग्लेक्ट करके देगा, आप उसको जीरो कर देना, ओनली बचेगा वीटी स्क्वायर। टर्मिनल वोल्टेज आपको देगा, आर्मेचर करंट आपको देगा, सिंक्रोनस रिएक्टेंस आपको देगा, पूछेगा बताओ वोल्टेज रेगुलेशन कितना है। तो यहाँ पर डायरेक्ट आप करोगे VT square plus I A into XS का स्क्वायर कर देना, ईएफ यहाँ से निकालना और आंसर आप निकाल देना वोल्टेज रेगुलेशन कैसे, EF minus VT upon VT से। तो ये न्यूमेरिकल आपको पूछेगा, अगर आर ए को नेग्लेक्ट करे तो सभी में आर ए वाला पार्ट जीरो कर देना, मतलब यहाँ से आप न्यूमेरिकल पर आप प्रोसीड कर सकते हो। अगर ये तीन फॉर्मूले पर कभी कोई भी न्यूमेरिकल आपको पूछता है तो थोड़ा सा यहाँ पर ये फॉर्मूला बड़ा है, बट कोशिश मैं मानता हूं कि आप याद कर लोगे और बहुत सारों को ये फॉर्मूला याद भी होगा, क्योंकि मैंने पहले भी बोला था ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए यहाँ से अगर हम बात करें तो हम यहाँ पर आए ईएमएफ मेथड पर। मैंने क्या बोला, ईएमएफ मेथड में जो वोल्टेज रेगुलेशन हमें मिलेगा वो हमें मिलेगा कौन सा बताऊं, हायर देन एक्चुअल रिजल्ट मिलेगा, इसीलिए हम इसको पेसिमिस्टिक मेथड बोलते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्या बोला, इसको हम बोलते हैं पेसिमिस्टिक मेथड, इसी को हम क्या बोलते हैं, पेसिमिस्टिक मेथड हम बोल के चलेंगे, पेसिमिस्टिक मेथड। लेकिन जल्दी से बताओ एमएमएफ मेथड कौन सा होता है, एमएमएफ मेथड कौन सा होता है जल्दी से बताओ, ऑप्टिमिस्टिक या पेसिमिस्टिक? जो हमारे पास में एमएमएफ मेथड है वो कौन सा होता है, पेसिमिस्टिक मेथड होता है या ऑप्टिमिस्टिक मेथड होता है? तो क्या आंसर आएगा, वो रहेगा हमारे पास में ऑप्टिमिस्टिक मेथड, करेक्ट आंसर है ना। ये कौन सा होगा, ऑप्टिमिस्टिक। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो रिजल्ट मिलेगा वो हमारे पास में एक्चुअल रिजल्ट से कम मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर ये जो मेथड होगा वो हमारे लिए क्या होगा, ऑप्टिमिस्टिक होगा, ऑप्टिमिस्टिक मेथड होगा, ऑप्टिमिस्टिक मेथड होगा। लेकिन अब आप बताओगे अगला वाला मेथड जो है नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो मेथड है जीरो पावर फैक्टर मेथड क्या होता है ना, जीरो पावर फैक्टर मेथड क्या होता है, यहाँ पर मैं लिख देता हूं, यहाँ पर एमएफ मेथड के अंदर हम एक पॉइंट लिख देते हैं, एमएमएफ मेथड के अंदर, तो यहाँ पर पॉइंट लिख देना, in MMF method, in MMF method result is less than result of voltage regulation is less than, is less than, less than actual result, less than actual result, actual result, so it is called, so it is called, so it is called, so it is called optimistic method. क्या होगा हमारे पास में, optimistic method, optimistic method, optimistic method. चलिए नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें, चलिए नेक्स्ट समझना, इसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो मैंने क्या बोला, जो जीरो पावर फैक्टर मेथड है वो भी ऑप्टिमिस्टिक मेथड होता है। आपको एग्जामिनर पूछता है कि सबसे बेस्ट मेथड कौन सा है या बेस्ट एक्यूरेट मेथड कौन सा है ना, एक्यूरेट मेथड कौन सा है वोल्टेज रेगुलेशन की कैलकुलेशन के लिए, क्या आंसर होगा। यहां पर अगर हम बात करें, ध्यान रखना जो जीरो पावर फैक्टर मेथड है वो भी आपका ऑप्टिमिस्टिक मेथड होता है, ऑप्टिमिस्टिक मेथड होगा। तो यहां पर लिख देना जेडपीएफ मेथड जो होगा, जेडपीएफ मेथड होगा जीरो पावर फैक्टर यानी कि शून्य शक्ति गुणांक विधि जो है वो हमारे पास में क्या होगा, ऑप्टिमिस्टिक मेथड होगा, ऑप्टिमिस्टिक मेथड होगा, ऑप्टिमिस्टिक मेथड होगा। और यहां पर ध्यान रखना ये जो मेथड है इसमें वोल्टेज रेगुलेशन कम मिलेगा, इसमें भी मिलेगा क्योंकि ऑप्टिमिस्टिक है। सबसे बेस्ट मेथड कौन सा है, मतलब एक्यूरेट मेथड कौन सा है, एग्जामिनर पूछे तो आप आंसर लगाओगे जीरो पावर फैक्टर मेथड है ना। Zero power factor method is the most accurate method. तो यहां पर पॉइंट लिख देना, ये क्या होगा हमारे पास में most accurate method, most accurate method जो आपका SSC JE आंसर कंसीडर करता है। क्या बोला मैंने, SSC JE जो आंसर कंसीडर करता है या जो आपके AE JE के एग्जाम से जो आंसर कंसीडर करते हैं वो जेडपीएफ कंसीडर करते हैं ना। Most accurate method, most accurate method जो है वो होगा हमारे पास में जेडपीएफ मेथड। बाकी एएसए की तो आप यहां पर बस नाम याद रखना। चलिए नेक्स्ट, यहां तक ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अब यहां पर मैं एक बात कर रहा था पोटियर ट्रायंगल है ना, आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा था कि जीरो पावर फैक्टर मेथड में जो जीरो पावर फैक्टर कैरेक्टरिस्टिक्स हम प्लॉट करेंगे वो किस किस के बीच में प्लॉट की जाती है, जल्दी से बताएंगे। अगर आपको एग्जामिनर पूछ लें zero power factor characteristics, zero power factor characteristics जो है वो किस किस के बीच में प्लॉट की जाती है, जेडपीएफसी, जल्दी से बताएंगे। अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले जेडपीएफसी किस किस के बीच में प्लॉट करते हैं, ये हमारे पास में अल्टरनेटर है और यहां पर क्या है, ये हमारे पास में सर्किट डायग्राम है ना, और जेडपीएफसी में हम रेजिस्टेंस नेग्लेक्ट करके चलते हैं। तो जीरो पावर फैक्टर मेथड में कैरेक्टरिस्टिक किस किस के बीच में प्लॉट करेंगे, तो यहां पर ध्यान रखना जो हम जेडपीएफसी बनाएंगे ना वो यहां पर जो वोल्टेज मिलेगा, यहां पर हम प्योर इंडक्टर कनेक्ट करेंगे पहला तो लोड में। अब देखो इसको जीरो पावर फैक्टर ही क्यों बोलते हैं, इस मेथड को जीरो पावर फैक्टर कैरेक्टरिस्टिक्स क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें लोड जो हम लगाते हैं वो प्योर इंडक्टर लगाते हैं। और सभी को पता होगा यार कि प्योर इंडक्टर का जो पावर फैक्टर है वो कितना होता है, जीरो होता है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं जीरो पावर फैक्टर कैरेक्टरिस्टिक्स। तो जीरो पावर फैक्टर कैरेक्टरिस्टिक्स बनाते वक्त हम यहाँ पर प्योर इंडक्टर लगाएंगे और प्योर इंडक्टर लगाएंगे और यहाँ पर टर्मिनल वोल्टेज जो है हम यहाँ पर मेजर करेंगे। तो किस किस में प्लॉट करेंगे, टर्मिनल वोल्टेज और उधर जो फील्ड करंट बढ़ाएंगे तो फील्ड करंट और टर्मिनल वोल्टेज में प्लॉट करेंगे।
तो वो जेडपीएफसी होगी, है ना। तो जेडपीएफसी के बारे में पूछेगा किसमें प्लॉट करते हैं तो टर्मिनल वोल्टेज आएगा, ध्यान रखना। तो यहाँ पर पॉइंट लिख देना, इट इज प्लॉटेड बिटवीन, क्या होगा, it is plotted between, it is plotted between terminal voltage and field current, terminal voltage and field current, terminal voltage and field current में जो है हम इसे प्लॉट करते हैं इस कैरेक्टरिस्टिक्स को। नेक्स्ट, फिर आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछता है, मैंने आपको बोला था सिंक्रोनस रिएक्टेंस, जल्दी से बताओ सिंक्रोनस रिएक्टेंस कौन कौन से दो रिएक्टेंस का समेशन है, आप ये आंसर बताओ। सिंक्रोनस रिएक्टेंस कौन कौन से दो रिएक्टेंस का समेशन है, जल्दी से बताएंगे कौन से दो रिएक्टेंस का समेशन है। तो डेफिनेटली XAR प्लस XL, और एक्सएल को हम बोलते हैं यहां पर लीकेज रिएक्टेंस, एक्सएल को हम बोलते हैं लीकेज रिएक्टेंस। तो आपको एग्जामिनर यहां पर पूछेगा कि बताओ मुझे लीकेज रिएक्टेंस कैलकुलेट करना है, लीकेज रिएक्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए या इसकी वैल्यू निकालने के लिए हमें कौन कौन सी दो कैरेक्टरिस्टिक्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो ध्यान रखना, अगर आपको लीकेज रिएक्टेंस निकालना है तो उसके लिए ZPFC और OCC, क्या बोला मैंने, जीरो पावर फैक्टर कैरेक्टरिस्टिक्स और ओपन सर्किट कैरेक्टरिस्टिक्स दोनों की रिक्वायरमेंट होगी लीकेज रिएक्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए। तो ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, तो ये पॉइंट भी आप याद रखना। हाँ, मोटर के एक्साइटेशन को कांस्टेंट रखते हुए पावर फैक्टर बढ़ाएंगे तो क्या होगा, अभी जस्ट मैं जा रहा हूं वी कर्व और इन्वर्टेड वी कर्व पर, है ना, वी कर्व और इन्वर्टेड वी कर्व पर मैं जा रहा हूं। इसी के जस्ट बाद में वहां से जितने भी क्वेश्चन है पावर फैक्टर, आर्मेचर करंट और उनसे रिलेटेड क्वेश्चन वहीं से होंगे। तो हम बात करते हैं ना, कल कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट होगा बेटा, कल जो होगा वो यूटिलाइजेशन होगा, है ना, यूटिलाइजेशन एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग वाला पार्ट है वो स्टार्ट होगा, है ना। चलो तो यहां पर समझना, तो यहां पर एक पॉइंट लिख दो, to calculate, to calculate, to calculate leakage reactance XL, ध्यान रखना, जिसको अपन बोलते हैं क्षरण प्रतिघात, है ना, क्या बोलते हैं अपन इसको, क्षरण प्रतिघात। लीकेज रिएक्टेंस को हिंदी में अपन बोलते हैं क्षरण प्रतिघात। मतलब हिंदी के वर्ड ऐसे होते हैं ना कि जैसे मान लो लड़ाई वड़ाई कर रहे हो किसी से, इस तरह से वर्ड होते हैं यहाँ पर, ध्यान रखना। क्षरण प्रतिघात अपन इसको बोलते हैं लीकेज रिएक्टेंस को। मैंने क्या बोला, to calculate XL, leakage reactance को कैलकुलेट करने के लिए जो है हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर ZPFC एंड OCC दोनों हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर लिख देना, तो यहाँ पर लिख देना टू कैलकुलेट एक्सएल क्या होगा हमारे पास में, बोथ, आगे लिखना both ZPFC, both ZPFC and OCC, and OCC is required, OCC is required. तो ये हमारे पास में क्या होगा, दोनों चीजें रिक्वायरमेंट होगी, है ना, दोनों रिक्वायरमेंट होगी, है ना। नेक्स्ट, चलिए समझना। अच्छा हाँ नहीं, वर्ड अच्छे होते हैं यहाँ पर भी, मतलब मुझे ऐसा लगता है कंपेरेटिव टेक्निकल लैंग्वेज में हिंदी थोड़ी सी टफ है। कंपेरेटिव टेक्निकल लैंग्वेज की बात करें ना तो हिंदी थोड़ा सा टफ पड़ता है। हिंदी में ऐसे ऐसे वर्ड आते हैं जैसे मैंने बोला स्किन इफेक्ट, आपको पता पावर स्टम में अपन बोलते हैं ना स्किन इफेक्ट, वो भी आएंगे पावर स्टम में भी अपन मिलेंगे बहुत जल्दी। स्किन इफेक्ट क्या बोलते हैं उसको, स्किन मतलब क्या होती है, ये स्किन है ना, स्किन को अपन क्या बोलते हैं हिंदी में, त्वचा, तो उसको उन्होंने बोला त्वाचिक प्रभाव। देखो कितना वर्ड, मतलब ऐसा भी नहीं है कि हिंदी जो है वो बहुत टफ बनाई गई है। स्किन इफेक्ट को बोलते हैं वो त्वाचिक प्रभाव बोल देता है, तो इस तरीके से वो जो वर्ड यूज करता है थोड़े से अजीब अजीब से वर्ड। चलिए तो समझना, यहां पर अगर हम बात करें एक्सेल कैलकुलेट करना है तो ये हमें दोनों रिक्वायरमेंट होगी। अब हम आते हैं नेक्स्ट अगले टॉपिक पर, वो है हमारे पास में V curve, V curve and inverted V curve. क्या होगा, V curve and inverted V curve जो है वो हमारे पास में रहेगा। चलो जल्दी से पहला क्वेश्चन जो आपका फेवरेट है JE AE एग्जाम्स में, वी कर्व किस किस के बीच में प्लॉट करते हैं, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। यहां पर वी कर्व किस किस में जो है, फ्रैक्शनल किलोवाट मोटर नहीं पढ़ाया गया है सर। बेटा फ्रैक्शनल किलोवाट मोटर में जो है हम सिंगल फेज इंडक्शन मोटर की बात करते हैं, और सिंगल फेज इंडक्शन मोटर जो है वो नहीं पढ़ाया क्या मैंने? एक बार जल्दी से बताओ यार, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर जब तक मुझे याद है आई थिंक मैंने पढ़ाया है। एक बार जल्दी से बताएंगे, नहीं पढ़ाया तो पढ़ा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ा देंगे, स्पेशल मोटर में इंक्लूड कर लेंगे। समझना किस किस में प्लॉट करते हैं, armature current versus field current, है ना, किस किस में प्लॉट करते हैं, हो गया है ना। एएसए मेथड में बेटा अजीत फुल फॉर्म ही याद रखो और कुछ नहीं पूछेगा, है ना, पढ़ा दिया है फिर ठीक है। बाकी स्पेशल मोटर ध्यान रखना, स्पेशल मोटर में मैं क्या क्या पढ़ाऊंगा, स्टेरिसिस मोटर, स्टेपर मोटर, और उसके बाद रिलक्टेंस मोटर, रिपल्शन मोटर, और कौन सा होगा सिंक्रोज, टेको जनरेटर, और बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं। इसके अलावा बीएलडीसी मोटर हो गया, ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे किसके अंदर, एसी सीरीज मोटर जिसको आप यूनिवर्सल मोटर भी बोलते हो, तो वो सब हम स्पेशल मोटर में पढ़ेंगे। तो समझना वी कर्व और इन्वर्टेड वी, वी कर्व में अगर हम बात करें तो वी कर्व हम प्लॉट करते हैं किस किस के बीच में, हम armature current versus field current में प्लॉट करते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर ध्यान रखना, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि वी कर्व को प्लॉट करने के लिए हमारे दो अजम्पशंस होते हैं। वी कर्व को प्लॉट करने के लिए दो अजम्पशंस होते हैं, वही दो अजम्पशंस आपको क्वेश्चन की लैंग्वेज में भी दिए जाते हैं कि वी कर्व जो प्लॉट किया जाता है वो ये एज्यूम करके किया जाता है कि आपका जो अल्टरनेटर है वो इनफाइनाइट बस को कांस्टेंट पावर सप्लाई कर रहा है। क्या बोला मैंने, वी कर्व जब हम प्लॉट करते हैं तो हम ये एज्यूम करके चलते हैं कि हमारा अल्टरनेटर हमारी इनफाइनाइट बस को एक कांस्टेंट पावर सप्लाई कर रहा है। तो यहां पर एक वर्ड आया इनफाइनाइट बस, जल्दी से आप कमेंट करेंगे इनफाइनाइट बस क्या होती है। अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले इनफाइनाइट बस क्या होगी, मैंने बोला कि ये हमारा जो अल्टरनेटर है, यहां पर जो इनफाइनाइट बस है उस इनफाइनाइट बस को कांस्टेंट पावर सप्लाई करेगा।
इनफाइनाइट बस जल्दी से बताओ, इनफाइनाइट बस क्या होती है? इनफाइनाइट बस क्या होती है? तो इनफाइनाइट बस वो बस होती है, ऐसा मत बोल देना सर इनफाइनाइट लंबाई की जो बस होगी वो इनफाइनाइट बस होगी, नहीं बेटा, इनफाइनाइट बस वो बस होती है जिसका वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट रहता है और जिसकी फ्रीक्वेंसी हमेशा कांस्टेंट रहती है ना। क्या होगा? हाँ, जिसमें वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी जो है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगी, उसको हम बोलेंगे इनफाइनाइट बस। तो यहाँ पर इनफाइनाइट बस का मतलब होगा V and F जो है वो हमारे पास में कांस्टेंट रहेगा, ये हमारा पहला अजम्पशन होगा। और ये जो अल्टरनेटर है इसको जो इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसफर कर रहा है पीई, वो हमारे पास में क्या है, वो भी कांस्टेंट है। इन दो अजम्पशंस के साथ में हम वी कर्व प्लॉट करते हैं। तो यहां पर पॉइंट लिख देना, V curve is plotted between, यहां पर लिख देना V curve is plotted between, V curve is plotted between, V curve is plotted between, plotted between armature current and field current, armature current and field current for for assumptions, या फॉर ऐसे लिख दो, इफ ऐसे लिख दो, if alternator is supplying, alternator is supplying, alternator is supplying constant power to infinite bus, constant power to infinite bus, power to infinite bus. तो यहां पर देखो, यहां पर दो रिलेशन याद रखना, इनफाइनाइट बस को पावर सप्लाई करेगा तो यहां पर दो रिलेशन याद रखना पावर के। पावर का एक रिलेशन होता है, सभी को पता है कि सर पावर हमने पढ़ा है, इलेक्ट्रिकल पावर जो होता है V into I into cos phi. तो देखो मैंने क्या बोला, मैंने आपको ये बोला इनफाइनाइट बस वो होगी जिसमें क्या होगा, यहां पर पीई और वीटी क्या रहेगा हमारे पास में, कांस्टेंट रहेगा। तो देखो यहां पर मैं क्या बोल रहा हूं, वीटी आप डिवाइड कर लो, वीटी आप डिवाइड कर लो, पीई और वीटी दोनों कांस्टेंट रहेगा, तो यानी कि IA into cos phi constant रहेगा। तो ध्यान रखना इनफाइनाइट बस के अंदर जो है, अगर जो हमारा अजम्पशन है उसके अकॉर्डिंग पीई डिवाइड बाय ये वीटी हो जाएगा, बट ये दोनों कांस्टेंट है तो ये हमारा कांस्टेंट रहेगा। तो ध्यान रखना जब हम वी कर्व प्लॉट करते हैं तो ये हमारे पास में अजम्पशन होता है कि आर्मेचर करंट और पावर फैक्टर जो है वो कांस्टेंट है। क्या होगा आपके पास में, armature current and power factor है वो कांस्टेंट है। दूसरा फॉर्मूला होगा यहां पर पावर का पीई का फॉर्मूला होता है EF into VT divide by XS into sine of delta. तो यहां पर इसको आप ऊपर ले जाओ, इसको नीचे ले आओ, क्यों बताओ, रिएक्टेंस भी कांस्टेंट है क्योंकि फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट होगा, ये भी कांस्टेंट होगा, तो इन दोनों को इधर ले जाओ तो ये होगा PE into XS divide by VT, और यही होता है EF into sine delta. तो यहां पर ये भी हमारा अजम्पशन होता है कि ये वैल्यू क्या होगी, कांस्टेंट होगी। तो हम इस अजम्पशन के साथ में जो है वो प्लॉट करते हैं। अब देखो ये ध्यान रखना है, दो कंडीशन मैंने क्यों लिखाई है, क्योंकि एग्जामिनर यहां से न्यूमेरिकल पूछता है। न्यूमेरिकल में क्या करेगा, एग्जामिनर आपको ये बोलेगा कि हमारा एक अल्टरनेटर है, हमारा अल्टरनेटर है, जब लोड एंगल इतना है तब ईएफ इतना है, बताओ हमारे पास में ईएफ डबल हो जाए तो लोड एंगल कितना हो जाएगा, ऐसा न्यूमेरिकल आपको पूछेगा। तो आप इन दोनों को कांस्टेंट लेकर, मतलब आप ऐसा करोगे E F one into sine delta one जो होगा वो E F two into sine delta two के बराबर होगा। तो आप यहाँ पर जैसा भी क्या करेगा वो ये दोनों वैल्यू देगा, ये वैल्यू भी देगा, आपसे ये पूछ लिया जाएगा। तो इस तरह का न्यूमेरिकल वो बना सकता है। इसके ऊपर न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको दोनों इक्वेशन लिखाई है, याद रखना। अगर ऐसा न्यूमेरिकल बनाए, सेम न्यूमेरिकल वो यहाँ पर भी बना सकता है कि यहाँ पर भी क्या आएगा, I A one into cos phi one जो होगा वो I A two into cos phi two होगा, I A two into cos phi two होगा। चलो मैं एक न्यूमेरिकल आपको दे देता हूं इससे रिलेटेड, जल्दी से बताएंगे आंसर क्या होगा। आपको एग्जामिनर फॉर एग्जांपल बोलेगा, फॉर एग्जांपल बोल देगा कि आर्मेचर करंट जो है वो कितना है, 10 एम्पियर है, जब हमारा लोड का पावर फैक्टर 0.8 है, अगर हमारे पास में लोड का पावर फैक्टर जो है वो 0.6 हो जाए तो बताओ आर्मेचर करंट कितना होगा। ये वैल्यू क्वेश्चन पूछेगा, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा, चलिए जल्दी से बताओ। यहां पर क्वेश्चन ये पूछेगा कि आई ए इतना है, जब पावर फैक्टर 0.8 था, जब पावर फैक्टर 0.6 हो जाए तो आर्मेचर करंट कितना होगा। और क्वेश्चन में एजम्पशंस ये दे रखा होगा कि आपका अल्टरनेटर इनफाइनाइट बस को पावर सप्लाई कर रहा है, कांस्टेंट पावर, ये देगा। जल्दी से बताओ, चलिए जल्दी से बताएंगे एक बार। चलिए बेटा, यूट्यूब पर मेरा नहीं आप लोगों का जलवा है यार, आप लोग जिस तरीके से रेस्पॉन्स दे रहे हो, जिस तरीके से आंसर आप बता रहे हो, तो काबिले तारीफ है। सच बता रहा हूँ कि मशीन के अंदर इतने साल हो गए मुझे पढ़ाते हुए, 7 इयर्स हो गए, ये 8th ईयर चल रहा है, 8वां साल चल रहा है। 7 इयर्स में इतना अच्छा रेस्पॉन्स जितना आ रहा है ना, पर, मतलब कॉन्सेप्ट पॉइंट ऑफ व्यू से बात करो, न्यूमेरिकल पूछो, आप आंसर फटाफट दे रहे हो, तो आप लोगों का जलवा है बेटा, है ना। यूट्यूब पर आप लोगों का जलवा बहुत है, बहुत बेहतरीन है ना। चलिए, तो अगर कभी क्वेश्चन पूछेगा, मैंने क्या बोला, ये कॉन्सेप्ट आप लगाओ, ये डेल्टा वाला है, ये नहीं पूछा है, इससे पहले वाला पूछा है, तो आप क्या लिखोगे, मैंने आपको ये बोला है कि I A one into cos phi one जो होगा वो आई ए टू इंटू क्या होगा, कोस फाइव टू रहेगा। मैंने आपसे ये पूछा है, तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करके 0.6 का डिवाइड कर लो, तो क्या करोगे, आई ए टू जो होगा वो होगा ten into point eight divide by point six, यानी क्या होगा एट्टी बाय सिक्स। अब यहां से आप सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा आपके पास में 13.33 आ रहा है क्या, आंसर आ जाएगा 13.33 जो है वो करेक्ट आंसर रहेगा, है ना। तो कैसा भी न्यूमेरिकल पूछे मुझे पता है आप कर लोगे, बस ये फॉर्मूले या कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए ना।
चलिए, हाँ, thank you so much all. चलो अब मैंने आपकी तारीफ कर ली, आपने मेरी तारीफ कर ली, चलो हो गया, अब कोई दिक्कत नहीं। अब हम पढ़ाई वढ़ाई करते हैं, फिर से आगे बढ़ते हैं क्योंकि अभी बहुत कुछ बचा हुआ है हमारे पास में, है ना। नेक्स्ट, तो यहाँ पर एक चीज आपको ये समझ में आ गई होगी वी कर्व और इन्वर्टेड वी कर्व में। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे समझना। यहाँ पर ये हमारे पास में क्या है, ये वाई एक्सिस है, और यहाँ पर अगर हम कर्व प्लॉट करते हैं ना, यहाँ पर अगर हम कर्व प्लॉट करें तो देखो वी कर्व तो शेप तो मुझे पता है सभी बना लोगे सर, वी कर्व हमें पता है ऐसा होता है ना, वी कर्व हमें पता है ऐसा होता है, लेकिन यहाँ पर जो प्लॉट करते हैं वो किसमें प्लॉट करते हैं, आर्मेचर करंट, और हम किसमें प्लॉट करते हैं, फील्ड करंट, है ना। हम किसमें प्लॉट करते हैं, हम प्लॉट करते हैं फील्ड करंट के अंदर, फील्ड करंट में। यहाँ पर एक पॉइंट है ना, ध्यान रखना, ये एक पॉइंट जो होता है इसको क्या बोलते हैं, जल्दी से बताओ। यहां पर इस पॉइंट पर आपका अल्टरनेटर ओवर एक्साइटेड होगा, अंडर एक्साइटेड होगा, नॉर्मली एक्साइटेड होगा, क्या होगा, जल्दी से एक बार रिप्लाई करो। यहां पर जो अल्टरनेटर है हम क्या मानते हैं वो क्या रहेगा, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनता है, काफी अच्छा क्वेश्चन बनता है इससे वी कर्व से, है ना। तो न्यूमेरिकल करने के लिए पहले आपको ये पता होना चाहिए वी कर्व के अंदर क्या क्या चीज है, क्या होता है। नॉर्मली एक्साइटेड एकदम सही है। यहां पर आपका अल्टरनेटर जो हम एज्यूम करते हैं नॉर्मली एक्साइटेड है, चाहे मोटर हो चाहे अल्टरनेटर हो, नॉर्मली एक्साइटेड होगा, नॉर्मली एक्साइटेड होगा। और आपको सभी को पता है कि जब नॉर्मली एक्साइटेड होता है, चाहे मोटर हो चाहे अल्टरनेटर हो, वो यूपीएफ लोड पर काम करती है। ये मैंने कल आपको लिखाया था, है ना। अगर नॉर्मली एक्साइटेड होगा तो वो यूपीएफ लोड पर काम करेगा। अब देखो समझना, नॉर्मली एक्साइटेड के बाद में अगर मैं बात करूं तो देखो मैं फील्ड करंट इधर बढ़ा रहा हूं, है ना। अगर मैं फील्ड करंट बढ़ा रहा हूं तो फील्ड फ्लक्स बढ़ेगा, फील्ड करंट बढ़ा रहा हूं तो फील्ड फ्लक्स बढ़ेगा, और फील्ड फ्लक्स बढ़ेगा तो इसका मतलब क्या होगा, एक्साइटेशन बढ़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि नॉर्मल से आगे जाएंगे तो ओवर एक्साइटेड होगा, और नॉर्मल से पीछे जाएंगे तो क्या होगा, अंडर एक्साइटेड होगा। ये याद कैसे रखोगे, मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूं, बाकी बनता कैसे है तो बन, बनता कैसे उसके लिए हमें टू आवर्स कम से कम चाहिए कि ये वी कर्व बनता कैसे, लेकिन उतना डीप में नहीं जाना अभी फिलहाल के लिए। आप अगर को ये पता है, अगर आपको ये नॉर्मली एक्साइटेड है तो उससे अगर हम आगे जाएंगे यहां पर इधर, तो यहां पर ओवर एक्साइटेड हो जाएगा, और यहां पर इसके पीछे अगर हम जाएंगे तो यहां पर ध्यान रखना इधर क्या होगा हमारे पास में अंडर एक्साइटेड हो जाएगा, अंडर एक्साइटेड होगा, अंडर एक्साइटेड। और यहां पर मैंने क्या बोला, ये होगा ओवर एक्साइटेड, ओवर एक्साइटेड। और यहां पर जो था ये हमारे पास में है फील्ड करंट। अब जल्दी से बताओ, अगर मैं यहां पर बात करूं अल्टरनेटर, अल्टरनेटर, और यहां पर मैं बात कर रहा हूं मोटर, अल्टरनेटर जब अंडर एक्साइटेड होता है तो जल्दी से बताओ यहां लेगिंग पावर फैक्टर पर काम करेगा या लीडिंग पावर फैक्टर पर काम करेगा?
जब अल्टरनेटर आपका अंडर एक्साइटेड होगा तो लेगिंग पावर फैक्टर पर काम करेगा या लीडिंग पावर फैक्टर पर काम करेगा, क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग फिर मैं क्वेश्चन बताऊंगा कि कितनी वैरायटी ऑफ क्वेश्चन यहां से बना सकता है एग्जामिनर। तो अल्टरनेटर जब अंडर एक्साइटेड होता है, मैंने क्या बोला था, जब ओवर एक्साइटेड होगा तो वो पावर सप्लाई करेगा और वो लेगिंग पर काम करेगा, है ना, लेकिन अंडर एक्साइटेड में वो लीडिंग पर काम करता है। समझ में आ रहा है? तो यहां पर वो किसमें काम करेगा, वो अल्टरनेटर जो है यहां पर लीडिंग पर काम करेगा। तो इसमें पॉइंट लिख दूं, अल्टरनेटर यहां लीडिंग पर काम करेगा और मोटर यहां पर लेगिंग पर काम करेगी। और मैंने आपको क्या बोला, याद रखने का तरीका मैं आपको बताता हूं, समझना, ये याद, याद रखने का तरीका मैं आपको बताता हूं। मुझे पता है आपको एक चीज याद होती है कि ओवर एक्साइटेड मोटर लीडिंग पर काम करती है, ये सभी को पता है ना कि ओवर एक्साइटेड मोटर जो है, देखो ओवर एक्साइटेड यहां है तो यहां जो मोटर होगी, मोटर होगी वो किसमें काम करेगी, वो वो लीडिंग पर काम करेगी। यहां जो मोटर होगी वो लीडिंग पावर फैक्टर पर काम करेगी, तो मोटर लीडिंग पर काम करेगी तो आप ऐसे लिख दो कि अल्टरनेटर यहां पर जो होगा वो लेगिंग पर काम करेगा, और उसका उल्टा उधर लिख दो। सबसे इजी तरीका क्या है, आप ये लिख दो और उसका अपोजिट करके आप उधर लिख दो कि यहां पर मोटर जो है वो यहां पर लेगिंग पर काम करेगी, अल्टरनेटर इधर लीडिंग पर हो जाएगा। आप क्वेश्चन क्या पूछेगा सुनना, क्वेश्चन आपको ऐसा पूछा जाएगा, एग्जामिनर ये पूछेगा कि अगर हमारा अल्टरनेटर नॉर्मली एक्साइटेड है या यूपीएफ पर काम कर रहा है और अगर हम फील्ड करंट बढ़ाएं तो बताओ आर्मेचर करंट क्या होगा। क्वेश्चन जो आप पूछ रहे थे अभी कमेंट में उसी टाइप के क्वेश्चन है। आपसे बोलेगा अल्टरनेटर अगर नॉर्मली एक्साइटेड है और अगर हम फील्ड करंट बढ़ाएं तो बताओ आर्मेचर करंट क्या होगा, इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। और वो साथ में पावर फैक्टर भी पूछेगा, तो पावर फैक्टर के लिए आपको इन्वर्टेड वी कर्व जो है वो बनाना पड़ेगा। आप यहां पर इन्वर्टेड वी कर्व बना लो और इन्वर्टेड वी कर्व ऐसा बनता है और यहां पर power factor versus field current में बनेगा। और ये कॉन्सेप्ट वही है, यहां पर नॉर्मली एक्साइटेड होगा और यूपीएफ पर काम करेगा। बाकी ये वाला पार्ट एज इट इज यहां पर चिपका दो। तो चलो दोनों क्वेश्चन आपके सामने हैं, क्या आंसर आएगा, क्या आंसर होगा, आर्मेचर करंट इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। तो देखो उसने क्या बोला, क्वेश्चन की लैंग्वेज को अच्छे से पढ़ के आप अप्लाई करना। उसने बोला कि नॉर्मली एक्साइटेड है, फील्ड करंट बढ़ा रहे हैं। देखो फील्ड करंट बढ़ा रहे हैं तो आर्मेचर करंट बढ़ रहा है, आर्मेचर करंट बढ़ रहा है लेकिन पावर फैक्टर क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो बस आप आंसर बता सकते हो ना। दिन क्या होगा, दिन हमारा आर्मेचर करंट बढ़ेगा और पावर फैक्टर हमारा कम होगा। तो जितने भी क्वेश्चन अगर आपको इस कॉन्सेप्ट पर पूछे जाए आप यहां से बता सकते हो। अरे कर लोगे जल्दी से बताओ, एक बार जल्दी से रिप्लाई करेंगे। तो यहां पर जो है क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो कर लोगे, जल्दी से एक बार रिप्लाई करेंगे फास्ट सभी।
जल्दी यार हो जाएगा क्वेश्चन। तो कैसा भी क्वेश्चन अगर आपको पूछा जाए तो ये वी कर्व और ये इन्वर्टेड वी कर्व है। बाकी ये ध्यान रखना, ये नीचे जो मैंने पार्ट लिखा हुआ है एज इट इज उठा के यहाँ पर चिपका दो, आप यहाँ से क्वेश्चन पावर फैक्टर के भी बता सकते हो। चलो अब हम बात करते हैं, इन्वर्टेड वी कर्व हो गया, वी कर्व हमारे पास में हो चुका है। अब हम आते हैं salient pole synchronous machine में, जहां से जो जो क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट पूछ सकता है वो हम बात करते हैं। तो अगला हमारा टॉपिक होगा, नेक्स्ट होगा salient pole synchronous machine. Next heading लिखो salient pole synchronous machine, salient pole synchronous machine, salient pole synchronous machine. आपको एग्जामिनर यहां से क्वेश्चन क्या पूछेगा, पहला क्वेश्चन होगा कि salient pole synchronous machine किस प्रिंसिपल पे काम करती है, क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ, किस प्रिंसिपल पे काम करती है, कहां पर काम करती है। तो देखो salient pole synchronous machine जो है वो काम करती है किस पर, जल्दी से बताओ, टू रिएक्शन थ्योरी पर, है ना, टू रिएक्शन थ्योरी पर काम करती है। सही, एकदम सही, इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर। ये काम करती है किस पर, टू रिएक्शन थ्योरी पर। तो यहां पर पॉइंट लिख देना, works on the principle of, works on the principle of two reaction theory, principle of, ध्यान रखना टू रिएक्शन थ्योरी के प्रिंसिपल पर काम करती है, two reaction theory, two reaction theory के प्रिंसिपल पर काम करती है। अब आप बोलोगे सर टू रिएक्शन थ्योरी का प्रिंसिपल होता क्या है, देखो वो तो पूरा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, बट मैं आपको पॉइंट बता, याद रखने का तरीका बताता हूँ कैसे याद रखोगे कि यहाँ पर जो है ये हमारे पास में क्या है, स्टेटर है, और ये हमारे पास में क्या है, रोटर है, लेकिन रोटर यहाँ पर salient pole टाइप का होगा, तो ये salient pole रोटर होगा। अब देखो मैंने आपको यहां पर क्या बोला था, मैंने एक पॉइंट बोला था कि सिलेंड्रिकल रोटर या salient pole रोटर के अंदर salient pole synchronous machine में ये एक्सिस होगी डायरेक्ट एक्सिस और ये होगी हमारे पास में क्वाड्रेचर एक्सिस, ये होगा डी एक्सिस और ये होगा हमारे पास में क्यू एक्सिस। और मैंने क्या बोला, डायरेक्ट एक्सिस पर यहां पर जो एयर गैप होगा वो कम होगा, क्वाड्रेचर एक्सिस का जो एयर गैप होगा वो हमारे पास में ज्यादा होगा। तो यहां पर नॉन यूनिफॉर्म एयर गैप होता है और उसकी वजह से यहां पर दो अलग अलग रिएक्टेंस आते हैं। कौन कौन से, एक होता है डायरेक्ट एक्सिस रिएक्टेंस और एक होता है क्वाड्रेचर एक्सिस रिएक्टेंस। तो यहां पर दो टर्म आएगी, एक होगी एक्सडी और दूसरी होगी एक्सक्यू। एक का नाम होगा direct axis reactance, direct axis reactance, direct axis reactance. जल्दी से बताओ किसकी वैल्यू ज्यादा होती है इसमें से, इसमें से किसकी वैल्यू जो है वो हायर होती है, डायरेक्ट एक्सिस, और ये होगा हमारे पास में quadrature axis reactance, Q axis reactance. जल्दी से बताएंगे किसकी वैल्यू यहां पर हायर होती है, एक्सडी की वैल्यू या फिर एक्स की, एक्स क्यू की वैल्यू।
क्या आंसर होगा? तो सभी को पता होना चाहिए। बाकी देखो इसके कंपैरिजन के पॉइंट सारे मैं आपको बता चुका हूं, बस हम बात करेंगे आगे के पॉइंट। कंपैरिजन कल मैंने आपको लिखा दिया था सारा। तो यहां पर डायरेक्ट एक्सिस जो रिएक्टेंस है वो क्वाड्रेचर एक्सिस रिएक्टेंस से ग्रेटर होता है। आप में से बहुत सारों को कंफ्यूजन ये होता है कि सर क्यों होता है, तो समझ लेना XD जो है वो XQ से क्या होगा, ग्रेटर होगा। इसका रीजन भी मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपको कभी भी इंडक्टेंस निकालना हो तो N into phi divide by हम I से बात करते हैं, और फ्लक्स सभी को पता है, फ्लक्स सभी को पता है कि हमारे पास में MMF डिवाइड बाय क्या होता है, रिलक्टेंस होता है। MMF डिवाइड बाय रिलक्टेंस होता है। अगर मैं रिलक्टेंस की बात करूं, देखो डायरेक्ट एक्सिस का मैंने आपको कल ही बताया था कि यहां पर डायरेक्ट एक्सिस का रिलक्टेंस कम होता है ना, डायरेक्ट एक्सिस का रिलक्टेंस कम होता है तो डायरेक्ट एक्सिस का फ्लक्स ज्यादा होगा, फ्लक्स ज्यादा होगा तो डायरेक्ट एक्सिस का इंडक्टेंस ज्यादा होगा, इंडक्टेंस ज्यादा होगा तो इसका मतलब क्या होगा, रिएक्टेंस ज्यादा होगा। तो आप यहां पर बोल सकते हो कि डायरेक्ट एक्सिस का रिएक्टेंस है वो क्वाड्रेचर एक्सिस रिएक्टेंस से ज्यादा होता है ना। लेकिन आप में से बहुत सारे याद रखने के तरीके के लिए क्या करते हैं, वो बोलते हैं सर एबीसीडी में जो पहले आएगा उसको हम पहले लिख देंगे। याद रखने का तरीका क्या है कि ऐसे याद रख सकते हो सर डी पहले आता है और क्यू बाद में आता है, इसीलिए हम याद रखेंगे XD जो है XQ से ग्रेटर है। ये भी तरीका अच्छा है जो किसी स्टूडेंट ने भी टाइप किया था सर अल्फाबेट से हम कर लेंगे, ऐसे भी आप कर सकते हो। बाकी कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया है यहाँ से ना, इसके अकॉर्डिंग आप समझ सकते हो। तो यहाँ पर आप ऐसे याद रख लेना अल्फाबेट के अकॉर्डिंग जो डी पहले आता है तो XD पहले कर देना, और जो हमारे पास में क्यू बाद में आता है तो XQ बाद में कर लेना, है ना, ऐसे भी आप याद रख सकते हो। इसके अलावा salient pole synchronous machine में जो क्वेश्चन आपको यहां से पूछा जाएगा वो पूछता है इसकी पावर फ्लो इक्वेशन से। कहां से पूछेगा? यहां से पूछा जाएगा पावर फ्लो इक्वेशन से। पावर फ्लो इक्वेशन, इसके फेजर डायग्राम से क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में नहीं आएगा आपको। क्वेश्चन यहां पर फेजर डायग्राम से हो सकता है सीबीटी टू में पूछा जाए, वो बाद में आप सीबीटी टू की प्रिपरेशन करेंगे तब पढ़ेंगे। लेकिन हाँ, पावर फ्लो इक्वेशन में अगर वो बात करेगा कि यहाँ पर जो पावर है, जैसे मान लो ये अल्टरनेटर है और इसके दो रिएक्टेंस है और ये इनफाइनाइट बस को पावर सप्लाई कर रहे हैं, जिसमें दो रिएक्टेंस में एक XD है और दूसरा क्या है XQ है, तो यहाँ पर पावर फ्लो इक्वेशन का फॉर्मूला है वो याद कर लेना, E F into V T divide by X D into sine of delta plus V T square by two और वन अपॉन एक्स क्यू माइनस क्या होगा one upon X D minus one upon X D और इंटू क्या होगा साइन ऑफ टू डेल्टा। ये आपका फॉर्मूला होगा, पीई का फॉर्मूला, ये याद रहना चाहिए ना। बहुत सारे सोच रहे होंगे सर कैसे याद करेंगे, करना पड़ेगा बेटा, सिलेक्शन लेना है तो करना पड़ेगा। तो ये फॉर्मूला जो है वो याद कर लेना आप, है ना, ये फॉर्मूला भी याद कर लेना। ये होगा पावर फ्लो इक्वेशन का फॉर्मूला होगा, जिसमें salient pole जनरेटर जो है वो इनफाइनाइट बस को कितना पावर सप्लाई कर रहा है ना। यहां पर जो है आप इस फॉर्मूले को याद कर लेना। यहां पर ये है इनफाइनाइट बस, इनफाइनाइट बस, तो इनफाइनाइट बस को कितना पावर सप्लाई कर रहा है, इतना पावर सप्लाई कर रहा है। इसमें से जल्दी से बताओ इस पावर का नाम क्या होता है, इस कंपोनेंट का नाम क्या होता है, इस कंपोनेंट का नाम क्या होता है, जल्दी से बताओ।
हाँ, रिलक्टेंस और फ्लक्स इनवर्सली होता है डेफिनेटली, तो रिलक्टेंस कम होगा तो फ्लक्स ही ज्यादा होगा ना। इसको अपन क्या बोलते हैं जल्दी से बताओ, इसको हम बोलते हैं रिलक्टेंस पावर। एकदम सही है। ये जो पावर होगा ये होगा रिलक्टेंस पावर होगा, ये होगा फॉर्मूला कौन सा होगा, तो ये ध्यान रखना, ये होता है रिलक्टेंस पावर, ये होता है रिलक्टेंस पावर। आपको एग्जामिनर यहां पर क्वेश्चन ये पूछता है कि लोड एंगल डेल्टा की वैल्यू क्या होगी जिस पर रिलक्टेंस पावर या रिलक्टेंस टॉर्क जो है वो मैक्सिमम होगा। क्या आंसर होगा बताओ? आपसे क्वेश्चन पूछेगा load angle delta, load angle delta at which, load angle delta at which reluctance power, reluctance power और टॉर्क इज मैक्सिमम। जल्दी से बताएंगे क्या आंसर होगा। लोड एंगल डेल्टा जो है उस पर रिलक्टेंस पावर टॉर्क मैक्सिमम होगा, वो वैल्यू कितनी होगी? तो यहां पर 45 डिग्री, हाँ करेक्ट आंसर है, सभी का आंसर करेक्ट है कि सर ये मैक्सिमम होने का मतलब है ये जो साइन का एंगल 90 डिग्री होना चाहिए, ये आपका आंसर होने का मतलब है यहां का एंगल 90 डिग्री होना चाहिए, मतलब 2 डेल्टा अगर 90 होता है तो मैक्सिमम होगा, तो डेल्टा हमारा 45 डिग्री हो जाएगा। तो यहां पर आंसर लिख देना डेल्टा इक्वल टू 45 डिग्री। लेकिन बहुत बार एग्जामिनर क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछता है, क्वेश्चन ऐसा पूछता है कि लोड एंगल डेल्टा की वैल्यू क्या होगी जिस पर इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसफर है वो मैक्सिमम होगा, क्योंकि वो रिलक्टेंस पावर मैक्सिमम की बात करेगा तो अलग पॉइंट है, लेकिन अगर आपसे पूछेगा इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसफर जो है वो मैक्सिमम होगा। चलिए जल्दी से बताओ क्या बोल रहे हो sir, flux of direct axis is greater than the quadrature axis. Definitely flux ज्यादा होगा डायरेक्ट एक्सिस का, क्यों? क्योंकि रिलक्टेंस वहां पर कम है तो फ्लक्स वहां पर क्या होगा, ज्यादा होगा ना। चलो जल्दी से बताओ, यहां पर जो है अगर आपसे पूछ लिया जाए कि लोड एंगल डेल्टा क्या होगा जिस पर इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसफर मैक्सिमम होगा, तो 90 डिग्री आंसर बता रहे हैं बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं। आकाश नेटवर्क सर आप ही पढ़ेंगे? नहीं बेटा, नेटवर्क जो है उसके लिए आपको बहुत जल्दी सरप्राइज आपको मिलेगा, और नेटवर्क में 14 या 15 को जो है एक बहुत ही शानदार फैकल्टी जो है हम लॉन्च करने जा रहे हैं। कौन है क्या है वो आपको 15 को ही या 14 या 15 या 16 जो भी होगा इस टाइम ड्यूरेशन में आपको पता लग जाएगा, वो आपको पढ़ाएंगे नेटवर्क, है ना, समझना। देखो यहां पर अगर हम बात करें पीई की बात करें तो मैंने क्या बोला, पीई जो है इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसफर मैक्सिमम होगा, उसका आंसर होगा, उसका आंसर होगा 75 डिग्री से लेकर 85 डिग्री की रेंज में या 80 डिग्री की रेंज में रहेगा, या बहुत बहुत सारे बुक में 70 से 80 भी लिखा होता है, तो अलग-अलग रेंज में, अलग-अलग बुक में अलग-अलग रेंज लिखी होती है, बट हाँ 70 से 80 के बीच में आपको नॉर्मली ऑप्शन में मिल जाएगा कहीं पर भी। तो आपका 70 से 80 डिग्री के बीच में होना चाहिए। जो 90 डिग्री आप बोल रहे हो ना वो सिलेंड्रिकल रोटर के लिए हम बात करते हैं, salient pole में नहीं होता है ना। तो यहां पर एक और पॉइंट लिख देना, यहां पर लिख देना the load angle delta, the load angle, load angle delta at which at which electrical power transfer electrical power transfer is maximum electrical power transfer is maximum transfer is maximum transfer is maximum तो वो हमारे पास में क्या होगा, वो होगा डेल्टा होगा, वो 70 डिग्री टू आप लिख सकते हो यहाँ पर 80 डिग्री की रेंज के बीच में रहेगा। तो ये होगा हमारे पास में लोड एंगल डेल्टा। डेल्टा 90 तक नहीं होता, यहाँ 90 तक नहीं होता है ना। चलिए बेटा आगे, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा काम किया। चलो अब पढ़ाई वढ़ाई करते हैं समझना। तो देखो ये चीज आपको समझ में आ गई है। नेक्स्ट, इसके बाद में, इसके बाद में अगर हम बात करें अगले पॉइंट पर तो समझना नेक्स्ट पॉइंट है ना। नेक्स्ट पॉइंट पर अगर मैं बात करूं तो यहां पर एग्जामिनर जो है सिलेंड्रिक, यहां पर पूछता है कि इसकी टेस्टिंग का मेथड कौन सा है ना। जल्दी से बताओ यहां पर टेस्टिंग का जो मेथड है वो कौन सा होता है इसके लिए, टेस्टिंग मेथड कौन सा होता है इस, इसके अंदर सिलेंड्रिकल सॉरी salient pole के अंदर है ना। टेस्टिंग मेथड कौन सा होता है इसकी टेस्टिंग का, क्या आंसर होगा? तो इसकी टेस्टिंग का जो मेथड होता है वो हमारे पास में होता है स्लिप टेस्ट। कौन सा होता है? स्लिप टेस्ट। तो नाम याद रखना, टेस्टिंग मेथड में यहां पर आता है स्लिप टेस्ट हम करते हैं, एक तो नाम याद रखना। दूसरा स्लिप टेस्ट में यहां पर जो है दो वैल्यू पूछता है, एक तो है एक्सडी और एक पूछता है एक्सक्यू। एक्सडी जो होता है वो हमारे पास में V maximum divide by I minimum का फॉर्मूला, और यहाँ पर एक्सक्यू जो होगा वो V minimum divide by I maximum एक फॉर्मूला होता है जो हम टेस्टिंग में यहाँ पर आता है। बट आपको डायरेक्टली दोनों फॉर्मूले याद रखने हैं। बहुत बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा आया हुआ है कि वो आपको मैक्सिमम और मिनिमम, मिनिमम और मैक्सिमम, मैक्सिमम है ना, मिनिमम और मैक्सिमम, वो आपको ये सारी वैल्यू आपको देता है। एग्जामिनर पूछता है एक्सडी और एक्सक्यू क्या होगा। मतलब इस मेथड से हम क्या करते हैं, इस मेथड से स्लिप टेस्ट से हम डायरेक्ट एक्सिस और क्वाड्रेचर एक्सिस रिएक्टेंस की वैल्यू जो है हम फाइंड आउट करते हैं। तो ये डायरेक्ट एक्सिस और क्वाड्रेचर एक्सिस रिएक्टेंस से वो कैलकुलेट करेगा। अब आधे टाइम में आपको कंफ्यूजन होगा कि सर ऊपर मैक्सिमम मिनिमम या मिनिमम मैक्सिमम किसमें आएगा, तो मैंने आपको तरीका बता दिया। जल्दी से बताओ कैसे याद रखोगे। कंफ्यूजन जब होगा तो आपको मैंने क्या बोला, डायरेक्ट एक्सिस रिएक्टेंस ज्यादा होगा किससे, क्वाड्रेचर एक्सिस से, तो एक्सडी जो होगा एक्सक्यू से ग्रेटर होगा। अगर ग्रेटर होगा तो फिर तो कंफ्यूजन की बात ही नहीं रही ना। क्यों? क्योंकि अगर ये ज्यादा तभी हो सकता है जब वोल्टेज ज्यादा हो और करंट कम हो। समझ में आ गया? तो यहां पर वोल्टेज ज्यादा है और करंट कम है तभी एक्सडी ज्यादा हो सकता है। चलिए, तो यहां तक आपको ये समझ में आ गया होगा यहां तक। तो ये सारे पॉइंट जो हैं आप याद कर लेना। अब हम आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पर, और वो हमारे पास में है स्पेशल मोटर। XD XQ भी अपन कर लेंगे, और पहले मैं स्पेशल मोटर की कुछ चीजें आपको बता देता हूं। अभी हाफ एन आवर है हमारे पास में, और हाफ एन आवर है तो हम स्पेशल मोटर वाला कुछ जो इंपॉर्टेंट मोटर से वो तो हम पढ़ ही सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले हिस्टेरिसिस मोटर।
Hysteresis motor, hysteresis motor. तो देखो हिस्टेरेसिस मोटर को हिंदी में है ना हिस्टेरेसिस ही बोलेगा, वो हिस्टेरेसिस ही बोलेगा, या फिर उसको शैथिल्य मोटर भी बोल देगा, लेकिन वो नॉर्मली जो है हिस्टेरेसिस मोटर ही इसको बोल के रखेगा, है ना। चलो तो अब हम बात करते हैं हिस्टेरेसिस मोटर जो है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। पहला जल्दी से क्वेश्चन बताओ, ये synchronous motor है या फिर आपके पास में, चलो एक पॉइंट और यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ ना, एक पॉइंट और है यहाँ पर जो आपको पूछता है, वो अभी हमने नहीं लिखा। आपसे पूछता है कि अगर salient, salient pole synchronous motor जो है वो वर्क कर रही है और यहाँ पर आपसे बोलेगा अगर एक्साइटेशन डैमेज हो जाए तो क्या होगा, आपकी मोटर स्टॉप होगी क्या? आपका आंसर होगा नहीं होगी। ध्यान रखना क्या बोला मैंने, salient pole synchronous motor work कर रही है और यहाँ पर अगर एक्साइटेशन फेल हो जाए तो क्या आपकी मोटर स्टॉप हो जाएगी क्या? आपका आंसर होगा मोटर स्टॉप नहीं होगी, है ना, मोटर स्टॉप नहीं होगी। It will continue to run at synchronous speed. किसकी वजह से? बिकॉज ऑफ रिलक्टेंस टॉर्क की वजह से या रिलक्टेंस पावर की वजह से। तो ध्यान रखना अगर आपके पास में यहाँ पर मोटर जो है अगर एक्साइटेशन डैमेज हो जाए, किसमें, salient pole में बात कर रहा हूं, सिलेंड्रिकल रोटर की बात नहीं कर रहा हूं, है ना। यहाँ पर रिलक्टेंस टॉर्क होता है वो उसको रोटेट करवाएगा तो स्टॉप नहीं होगी, ये पॉइंट भी ध्यान रखना यहाँ पर। और एक और पॉइंट जो है, हिस्टेरेसिस मोटर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक आध पॉइंट और बताता हूं जो बच गए, वो है हमारे पास में synchronous motor नहीं पढ़ा हमने अभी तक। synchronous motor के बारे में अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखना synchronous motor जो है वो यहाँ पर सेल्फ एक्साइटेड नहीं होती है। पहली चीज अगर हम बात करें तो यहाँ पर ध्यान रखना पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा नॉट ए सेल्फ स्टार्टेड, है ना, सेल्फ स्टार्टेड नहीं होती, नॉट ए सेल्फ स्टार्टेड। तो ये सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है। अगर इसको सेल्फ स्टार्ट नहीं होती तो जल्दी से बताओ इसको सेल्फ स्टार्ट बनाने के लिए हम क्या करते हैं? हाँ, एक्साइटेशन और प्राइम मूवर वाला कॉन्सेप्ट अगर वो डैमेज हो जाए तो क्या होगा बेटा, वो पावर सिस्टम में बताऊंगा मैं आपको रिले के अंदर, है ना, कि अल्टरनेटर वर्क कर रहा है और सडनली प्राइम मूवर डैमेज हो जाए या एक्साइटेशन डैमेज हो जाए, किसकी तरह काम करेगा, कौन सी रिले हम यूज करेंगे, वो पावर सिस्टम में बताऊंगा, वो वाला कॉन्सेप्ट है ना। चलिए समझना, नॉट ए सेल्फ स्टार्टेड, ये सेल्फ स्टार्ट नहीं होती। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको methods to start synchronous motor कौन कौन से होते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि methods to start synchronous motor, methods to start synchronous motor, तो synchronous motor को स्टार्ट करने के लिए मेथड्स कौन कौन से होते हैं। पहला मेथड होगा, ध्यान रखना, फर्स्ट मेथड होता है हमारे पास में pony motor, by using pony motor, pony motor by using क्या होगा हमारे पास में damper winding, using damper winding, using damper winding.
Damper winding, damper winding. Next हमारे पास में क्या होगा, third method, by using, by shorting, by shorting field winding, by shorting field winding initially, by shorting field winding initially. तो यहां पर हम फील्ड वाइंडिंग को इनिशियली जो है वो शॉर्ट करके भी हम ये काम कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्या होगा हमारे पास में, तो ये तीन मेथड जो है आप याद रखना। क्या होगा, डैम्पर वाइंडिंग से आप कर सकते हो, पोनी मोटर से कर सकते हो, या फील्ड वाइंडिंग को हम शॉर्ट करके जो है वो हम कम कर, हम कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना पोनी मोटर क्या होती है, पोनी मोटर जो होती है वो एक स्मॉल रेटिंग की इंडक्शन या डीसी मोटर हो सकती है, जिससे हम क्या करेंगे उसको रोटेट करवाएंगे इनिशियली, है ना। तो ये तीन मेथड हमारे पास में क्या है, इसको सेल्फ स्टार्ट बनाने के मेथड होते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं यहां पर हिस्टेरेसिस मोटर पर, है ना। चलिए चलिए तो नेक्स्ट क्या बोले सर, 1225 पर, ठीक है बेटा। देखो समझना, यहां से अगर हम बात करें तो अब हमारे पास में जो है वो रहेगा हिस्टेरेसिस मोटर। तो पहली चीज ध्यान रखना, हिस्टेरेसिस मोटर जो है वो एक special type of synchronous motor होती है। क्या होता है हमारे पास में, हिस्टेरेसिस मोटर जो है वो क्या होगी, एक स्पेशल टाइप ऑफ, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखना, special type of synchronous motor, special type of ये synchronous motor होती है, synchronous motor होती है, और जिसमें हम रोटर पर कोई भी एक्साइटेशन यूज नहीं करते हैं, इसीलिए अपन इसको बोलते हैं अनएक्साइटेड synchronous motor, है ना। ध्यान रखना ये अनएक्साइटेड होती है, यानी यहां पर रोटर पर कोई एक्साइटेशन हम नहीं देते हैं, अनएक्साइटेड synchronous motor जो है ये रहेगी। अगर मैं इसके डायग्राम की बात करूं तो यहां पर जो है फील्ड वाइंडिंग में दो पार्ट होते हैं, एक होता है हमारे पास में मेन वाइंडिंग और दूसरा हमारे पास में यहाँ पर होता है ऑक्सिलरी वाइंडिंग, और यहाँ पर इसके बीच में जो है, इसके बीच में रोटर होता है। बट ध्यान रखना इस रोटर पर यहाँ पर कोई भी वाइंडिंग नहीं होती है, इसके रोटर पर कोई वाइंडिंग नहीं होती है, इसके ऊपर कोई टीथ भी नहीं होते हैं। ये एक हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल का बना होता है। ये जो रोटर है ध्यान रखना, रोटर किसका बना होगा, हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल का बना होगा। हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल का अपन यूज करते हैं, हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल जो है वो यूज करते हैं। जल्दी से कमेंट करेंगे मटेरियल कौन कौन से यूज करते हैं, कौन कौन सा मटेरियल अपन यूज करते हैं। करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर एकदम सही कि सर यहां पर हम एलिनिको या क्रोम स्टील यूज करते हैं, और वो ये वो मटेरियल होगा जिसका बीएच कर्व का एरिया है वो ज्यादा होगा। तो यहां पर हम रोटर का वो मटेरियल यूज करेंगे जिसका बीएच कर्व का एरिया ज्यादा हो, और आपको सभी को पता होगा मटेरियल साइंस में आपने पढ़ा होगा कि हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल का बीएच कर्व का एरिया है वो ज्यादा होता है। तो यहां पर क्या होगा, ये किसका हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल, एक तो एलिनिको या फिर क्रोम स्टील का बना होगा। क्रोम स्टील का जो है वो बना होता है, ध्यान रखना क्रोम स्टील का अपन बनाते हैं। और यहां पर इसका बीएच कर्व का एरिया भी क्या होता है, ज्यादा होता है। अब देखो होगा क्या कि जब मैं यहां पर ये मेरी मेन वाइंडिंग है, ये मेरे पास में क्या है, मेन वाइंडिंग है, मेन वाइंडिंग और ये होती है ऑक्सिलरी वाइंडिंग। ये क्या होती है? ऑक्सिलरी वाइंडिंग। तो यहाँ पर भी दो वाइंडिंग होगी, मेन वाइंडिंग और ऑक्सिलरी वाइंडिंग। जब हम इनको सप्लाई देंगे तो आपको सभी को पता होगा जब टू फेज वाइंडिंग हो और अगर वो 90 डिग्री एंगल पर कनेक्ट हो और अगर हम उसको सप्लाई देते हैं तो एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है और वो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड हमेशा एक सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट होता है ना। क्या होगा हमारे पास में? सिंक्रोनस स्पीड पर रोटेट होगा। जब ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड इसको कट करेगा इस रोटर को, तो इस रोटर में क्या होंगे? हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल है, हिस्टेरिसिस लॉस ज्यादा होंगे। उस हिस्टेरिसिस लॉस की वजह से यहाँ पर एक हिस्टेरिसिस टॉर्क प्रोड्यूस होगा और वो हिस्टेरिसिस टॉर्क जो है वो इस रोटर को रोटेट करवाएगा, है ना, इस रोटर को यहाँ पर रोटेट करवाएगा। तो यानी कि यहाँ पर जो है ना, इसको हिस्टेरिसिस मोटर क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस मोटर में हम यहाँ पर या इस मोटर के रोटर में हम हिस्टेरिसिस लॉस करवाकर हम रोटर को रोटेट करना स्टार्ट करते हैं ना। तो देखो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये synchronous motor है। दूसरा इसका रोटर किसका बना होता है? हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल, एलिनिको या क्रोम स्टील का बना होता है। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पर कोई रोटर पर कोई वाइंडिंग नहीं होती, कोई टीथ नहीं होते। तो यहाँ पर ध्यान रखना no winding, no winding, no rotor winding. यहां पर लिख देना no rotor winding, no rotor winding और टीथ। रोटर पर यहां पर कोई भी वाइंडिंग नहीं होती है, रोटर पर यहां पर कोई भी टीथ नहीं होते हैं और फिर भी ये रोटेट होता है। किससे? तो ध्यान रखना इनिशियली यहां पर हिस्टेरिसिस टॉर्क की वजह से रोटेट होगा। जब ये रोटेट होगा और नियर टू सिंक्रोनस स्पीड पर पहुंचेगा दोनों के बीच में, यहां पर मान लो ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड का नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, यहाँ साउथ और ये नॉर्थ है, ये रोटेट होते होते अगर नियर टू सिंक्रोनस स्पीड चला गया तो मैग्नेटिक लॉकिंग हो जाएगी दोनों पर, और मैग्नेटिक लॉकिंग के बाद में ये रोटर सिंक्रोनस स्पीड पर जाता रहेगा साथ में, तो सिंक्रोनस स्पीड पर ये रोटेट करता है। आपको एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है। आपको एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछेगा कि बताओ हिस्टेरिसिस मोटर जो है इसमें क्या होता है, इसके एडवांटेज क्या क्या है, एडवांटेज क्या है जल्दी से बताओ। यहां पर जो नॉइस की प्रॉब्लम है वो क्या होगी, वेरी हाई होगी या वेरी लो होगी, जल्दी से एक बार बताओ। नॉइस की प्रॉब्लम जो है, नॉइस की प्रॉब्लम जो है वो हमारे पास में क्या होगा, क्या बोल रहे हो विकास सर मुझे भी ज्वाइन लेना है, क्या लेना है ज्वाइन? तो यहां पर ध्यान रखना नॉइस की प्रॉब्लम जो है वो लेस होती है। तो यहां पर क्या होगा हमारे पास में, ध्यान रखना लेस नॉइस होगा। नॉइस की प्रॉब्लम जो है वो हमारे पास में बहुत कम होगी, और नॉइस की प्रॉब्लम बहुत कम होने की वजह से ही ध्यान रखना इसको हम ऐसी एप्लीकेशन में यूज करते हैं जहां पर लो नॉइस एप्लीकेशन हो। और लो नॉइस की एप्लीकेशन आप लोगों ने देखी होगी, जो सीडी हो गया, डीवीडी हो गया, टेप रिकॉर्डर हो गया, वहां पर नॉइस बहुत कम प्रोड्यूस होती है। तो इसकी एप्लीकेशन जो है वो कहां पर होगी, इसकी एप्लीकेशन जो है वो कहां पर होगी, इसकी एप्लीकेशन जो है वो कहां पर होगी, ध्यान रखना टेप रिकॉर्डर में हम इसको यूज करते हैं। टेप रिकॉर्डर, टेप रिकॉर्डर में हम इसको यूज करते हैं, सीडी, कॉम्पैक्ट डिस्क या फिर हमारे पास में क्या होगा डीवीडी, इनमें हम यूज करते हैं, सीडी, डीवीडी, टेप रिकॉर्डर, इन सभी में हम यूज करते हैं। ये सारे पॉइंट आप याद रखोगे। इसके अलावा अगर आपको कभी क्वेश्चन ये पूछ ले ड्यूरिंग इनिशियली, मतलब इनिशियली बात कर रहा हूं, इनिशियली इस रोटर पर जो टॉर्क लगेगा वो क्या ओनली हिस्टेरिसिस लॉस की वजह से भी लगता है या एडी करंट लॉस भी रेस्पॉन्सिबल होता है? जल्दी से बताओ, इसके इनिशियल मूवमेंट के लिए हमारे पास में कौन कौन से जो टॉर्क है वो रेस्पॉन्सिबल होते हैं? क्या आंसर होगा? क्या आंसर होगा? तो दोनों की वजह से, एकदम सही आंसर है कि सर इनिशियली यहाँ पर एडी करंट लॉस और हिस्टेरिसिस लॉस दोनों की वजह से टॉर्क लगता है, लेकिन रनिंग कंडीशन पर जाने के बाद में ओनली हमारे पास में क्या होगा, सिर्फ हिस्टेरिसिस लॉस ही प्रेजेंट होगा, फिर वहां पर जाने के बाद में एडी करंट का कोई भी टॉर्क नहीं लगता है ना, वो भी आपको पूछ सकता है। नहीं तो इसकी टॉर्क स्लिप कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पूछ लेता है कभी कभार। इसकी टॉर्क वर्सेस स्लिप की जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं वो कुछ इस तरह से होती है ना, टॉर्क वर्सेस स्लिप की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो पूछ लेते इस तरह की होगी। क्लियर? हाँ, तो अभी बहुत सारी, अभी भी इसके अलावा बहुत सारे पॉइंट है तो हम बात करेंगे। तो इसके आगे जो है हम एक काम करते हैं, हम कल ही मतलब नेक्स्ट क्लास जब भी स्पेशल मोटर होगा सेशन में लाऊंगा तो मैं आपको बता दूंगा, तो क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन होगा नहीं तो वहां अपन कर लेंगे जैसा भी होगा। लेकिन ध्यान रखना कल से जो आपकी क्लास है वो आपका स्टार्ट होगा यूटिलाइजेशन, ठीक है, क्योंकि अभी मैं कितना ही कर लूंगा खत्म नहीं होगा स्पेशल मोटर। तो हम इसके आगे जो है मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, पावर सिस्टम के साथ में मिलेंगे, मेजरमेंट के साथ में मिलेंगे। कल आपका यूटिलाइजेशन स्टार्ट होगा, फिर बेसिक इलेक्ट्रिकल होगा, देन पावर सिस्टम में मैं आपसे मिलूंगा फिर से। तब तक के लिए thank you, thank you so much.